नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग बात कर रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में, यानी कि मॉडर्न इंडिया के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। इस बात को ध्यान में रखिएगा। इससे पहले के जितने भी वीडियो है उसमें हम लोगों ने प्राचीन भारत के और मध्यकालीन भारत के बारे में हम लोगों ने बात किया था। तो अगर मैं थोड़ा सा आपसे शेयर करूं कि हम लोगों ने क्या-क्या बात किया था, तो मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं कि मैंने प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में बात किया है। प्राचीन भारत में जिसमें हम लोगों ने इंडस वैली सिविलाइजेशन आईवीसी से लेकर के और हर्ष तक की बात किया है, यानी हर्षवर्धन तक की बात किया, वर्धन डायनेस्टी तक। उसके बाद हम लोगों ने मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में बात किया है, मध्यकालीन भारत के, और उसमें हम लोगों ने क्या किया था कि चोलों के बारे में शुरू किया था। त्रिपक्षीय जो त्रिपक्षीय जो संघर्ष था वहां से शुरू करके और हम लोगों ने बात किया है कहाँ, 1707 तक, यानी कि औरंगजेब के मृत्यु तक बात किया है, औरंगजेब के मृत्यु तक। ठीक है, अब यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा, औरंगजेब की मृत्यु तक बात किया है। अब मॉडर्न इंडिया में जब हम बात करेंगे, मॉडर्न इंडिया में तो हमारा थोड़ा सा आ, अलग चलेंगे। कैसे थोड़ा सा अलग चलेंगे? थोड़ा पीछे चलेंगे। पीछे जाने का मतलब क्या होता है कि पीछे जाने का मतलब है कि हम जो यूरोपियन कंपनीज भारत में आए वहां पे चलेंगे, यानी कि यूरोपियन कंपनी से हम लोग बात करेंगे और फिर धीरे धीरे इसके एक्सपेंशन को देखेंगे कि किस तरीके से यूरोपियन कंपनी भारत में एक्सपैंड होना शुरू होता है। और उसके बाद उस एक्सपेंशन के साथ हम लोग जो क्षेत्रीय रियासत है जिसमें अवध, बंगाल सबसे इंपॉर्टेंट है, Mysore सबसे इंपॉर्टेंट है, तो अवध, बंगाल, Mysore को हम लोग देख लेंगे क्षेत्रीय रियासतों में, और उसके साथ फिर हम आगे बढ़ जाएंगे अंग्रेजों के साथ। ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। मराठा की बात हम लोगों ने पीछे कर लिया था, जिसमें हमने कहा था कि आंग्ल मराठा युद्ध में किस तरीके से मराठाओं के साम्राज्य पूरे तरीके से समाप्त हो जाता है। तो कहीं ना कहीं मध्यकालीन भारत से मॉडर्न की तरफ हम आगे तो बढ़ चुके हैं, लेकिन बस एक बार फिर से पीछे चले और फिर आगे चलेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो चीज़ें छूट रही होंगी वो हमारा कवर हो जाएगा और एक कंटिन्यू जो एक प्रोसेस होती है वो हमारा बना हुआ रहेगा। तो इस वजह से हम आपको थोड़ा सा पीछे लेके चलेंगे, यानी कि भारत में जो यूरोपियन कंपनी आए हैं हम उसके बारे में बात करेंगे। तो हमारा पहला ही टॉपिक है यूरोपियन कंपनीज। ध्यान रखिएगा कि जो औरंगजेब के बाद जितने भी मुगल शासक आए हैं उन मुगल शासक को स्पेशल पढ़ना एकदम बेवकूफ़ी है, स्पेशल नहीं पढ़ सकते उसको, पढ़ा भी नहीं जाएगा, पढ़ाते भी अक्सर नहीं है लोग, बल्कि उसको संदर्भ में पढ़ेंगे। संदर्भ में पढ़ने का मतलब क्या होता है कि अगर कोई ऐसी घटना हुई, मान के चलिए कि अगर बक्सर की लड़ाई हुई तो वहां पे हम शाह आलम को पढ़ लेंगे। तो ये एक जो संदर्भ है ना उसके उससे हम लोग काम करते हुए चलेंगे, ठीक है, उस उस हिसाब से। तो इससे भी एग्जाम का क्वेश्चन जो आपको पकड़ में आ जाएगा, छूटेगा नहीं। और वैसे भी संदर्भ में जब हम आपको कोहिनूर बता रहे थे तो उस समय मैंने मोहम्मद शाह रंगीला के बारे में थोड़ा सा बता दिया था। तो एक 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 क्रम होता है और एक एक क्या बोलते हैं, रेफरेंस होता है, इसको आप बड़ा ध्यान में रखते हुए चलेंगे। चलिए ठीक है, हम लोग बात करते हैं यूरोपियन कंपनीज का। इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में भी लिखा हुआ है, दोनों में लिखा हुआ है, आपको पीडीएफ भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, और ऐसे भी इतिहास जब आप पढ़ते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि जो इतिहास के टर्म है जो हिंदी में है वो उस पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि वो गड़बड़ नहीं होना चाहिए इतिहास के वो टर्म, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यूरोपियन कंपनीज के लेकर के, जो यूरोपियन कंपनीज भारत में आए हैं हम उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले। तो हम देखते क्या है कि सबसे पहला कंपनी जो भारत में आया वो था पुर्तगाल। सबसे पहला कंपनी भारत में कौन आया? पुर्तगीज आए, यानी कि पुर्तगाल आए। पुर्तगाल, यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, कुछ पॉइंट है जिसको मैं बता करके और फिर मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूंगा। पॉइंट ये है कि भारत में वास्को डी गामा आया और वो कब आया? चौदह सौ अंठानवे में। कहाँ आया? जमूरिन उस समय राजा था, कालीकट के तट पे आया, केरल में, ठीक है, केप ऑफ गुड होप होते हुए। ये जो पॉइंट है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बना है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बना है तो इस पॉइंट को एक बार देखा जाए, एक बार देखने की कोशिश करते हैं हम लोग अपने स्तर से। देखिए, अगर आपको वर्ल्ड मैप थोड़ा सा, चूंकि ज्योग्राफी में पढ़ा दिया हूं तो वर्ल्ड मैप मैं चाह समझता हूं कि आपको कुछ ना कुछ याद होगा, तो मैं कुछ बनाने की कोशिश करता हूं। ये देखो, ये पुर्तगाल है और ये आपका स्पेन है, ठीक है, ये पुर्तगाल है, ये स्पेन है, इसके ऊपर में फ्रांस है और उसके ऊपर में इंग्लैंड है, ठीक है। ज़रा मैं इसको ऐसे कर दूं ताकि आपको पता चले कि हाँ ठीक है, हो रहा है, जो कुछ हो रहा है वो सही हो रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर में फ्रांस है, इसके ऊपर में इंग्लैंड है, ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। जब ये बात यहाँ पे है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और नीचे यहाँ पे अफ्रीकन कंट्रीज है, अफ्रीकन पूरा अफ्रीका है, ठीक है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका, और नीचे पूरा का पूरा क्या है, अफ्रीका है, याद रखिएगा। ये नीचे ये अफ्रीका है, मैं लिख भी देता हूँ, ये अफ्रीका महाद्वीप है और ये आपका यूरोपियन, और ये आपका मेडिटेरियन सी है, भूमध्य सागर है, भूमध्य सागर है, ठीक है। ये आपका अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक, अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक महासागर है। चलिए मैं आपको कुछ कुछ बातें बताता हूँ। और ये आपका जिब्राल्टर का संधि है, जिब्राल्टर, और ये यहाँ पे है मोरक्को, मोरक्को जहाँ से इब्न बतूता आया था, मोरक्को, ये क्या है यहाँ पे, मोरक्को। और ये है आपका स्पेन, और ये है आपका पुर्तगाल, ठीक है, ये है आपका क्या, पुर्तगाल, है ना। यहाँ पे और ऊपर में दूसरे देश है जो कि मैंने बताया। इसके बाद आप क्या देखते हैं कि यहाँ पे आपका अरबियन पेनिनसुला है, अरबियन पेनिनसुला, ठीक है, अरबियन पेनिनसुला है ये, अरबियन, अरब कंट्रीज जिसको बोलते हैं, अरब कंट्रीज, और अरब कंट्रीज, और यहाँ पे है इंडियन ओशियन या कि अरब सागर है, ये अरब सागर का पूरा का पूरा क्षेत्र है, अरब सागर, अरब सागर का क्षेत्र है। मैं जरा इसको ठीक है, अरब सागर का क्षेत्र है। और यहाँ पे मैं एक दूसरा कलर लेता हूँ और यहाँ पे बनाता हूँ मैं भारत, ठीक है। तो ये और ये है आपका भारत, ठीक है ना, ये भारत है, ये हमारा भारत है, ठीक है, ये हमारा भारत है। ये नीचे में श्रीलंका है, ठीक है, और ये आ, हिंद महासागर है, हिंद महासागर है, ठीक है, ये हिंद महासागर है। और फिर यहाँ पे आगे ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया है, ऊपर में रूस है, यहाँ पे चीन है, ठीक है, और यहाँ पे मध्य एशियाई देश है जो कि सारे के सारे है मिडिल एशिया, मिडिल एशिया है जो इराक, ईरान वगैरह का एरिया है। ये थोड़ा सा चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए और मैं भी आपको थोड़ा सा ध्यान होगा, मैं इसको थोड़ा सा पूरा कर देता हूँ, ठीक है। ये है आपका अफ्रीका, ठीक है, और ये आपका साउथ अफ्रीका है, ये आपका क्या है, साउथ अफ्रीका है ये ये। तो अब मैंने जो आपको बताया वो क्या कि पुर्तगाली जो थे ना, जो जिसके बारे में हम लोगों ने बात किया, तो पुर्तगाली कैसे आए थे भारत। तो देखो पुर्तगाली, ये पुर्तगाली है और ये अटलांटिक ओशियन होते हुए, ध्यान रखिएगा, अटलांटिक ओशियन होते हुए और यहाँ पे इंडियन ओशियन में प्रवेश करते हैं इस जगह पे। और इस जगह का नाम जो यहाँ पे है ना, ये साउथ अफ्रीका है, ये क्या है, साउथ अफ्रीका है। और इस जगह का नाम क्या है वो अगर मैं बता दूं तो इस जगह का नाम है Cape of Good Hope, Cape of Good Hope, Good Hope, ठीक है। इसको बोलते हैं आशा अंतरीप, आशा, आशा अंतरीप बोलते हैं इसको हिंदी में, आशा अंतरीप, हिंदी में क्या बोलते हैं, आशा अंतरीप। तो ध्यान रखो, ये आप देखिए इस पे किस तरीके से पुर्तगाल से ये ऐसा बंदा निकलता है अटलांटिक महासागर होते हुए, इधर से नहीं आता है, भूमध्य सागर से ये रास्ते से नहीं आता है, या भूमध्य सागर के इस रास्ते से नहीं आता, इस रास्ते, यहाँ तो रास्ता है ही नहीं, इस रास्ते से है भूमध्य सागर से। यहाँ पे आप जानते हैं कि ये मिस्र है और यहाँ पे सुएज नहर है, जानते हैं ना, तो इस रास्ते से भी आ सकता है, लेकिन इस रास्ते से नहीं, इस रास्ते से आता है और यहाँ पे आकर के और पूरा अरब सागर होते हुए, इंडियन ओशियन अरब सागर होते हुए इस जगह पे पहुँचता है। और ये हमारा है केरला, ये हमारा क्या है, केरल, ये हमारा है केरल, और यहाँ पे आकर के पहुँचता है कालीकट के तट पे, केरल भारत में। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जो आपने देखा रास्ता, इसको मैं अच्छे तरीके से बना दूं, ये जो रास्ता आपने देखा ना, इसी को केप ऑफ गुड होप, ये इसको बोलते हैं, इस जगह को केप ऑफ गुड होप बोलते हैं। और वही केप ऑफ गुड होप के रास्ते से कौन आया था, ये आया था वास्को डिगामा भारत में। और यहाँ पे ध्यान दीजिए, अरब सागर है और ये हिंद महासागर है, जैसा कि आप जानते हैं ये इंडियन ओशियन है, इंडियन ओशियन है, ठीक है।
और यहाँ केरल आया था। केरल में यहाँ के शासक थे उस समय जमोरिन। केरल के शासक कौन थे? जमोरिन। जमोरिन थे केरल के शासक, ध्यान रखिएगा जमोरिन। तो यहाँ पे आया और सबसे पहले पुर्तगाली। अच्छा, किस लिए आया? तो देखो भारत के बारे में प्रसिद्ध था कि क्या चीज के लिए? समृद्धि के लिए। समृद्धि के लिए भारत प्रसिद्ध था, मतलब धन दौलत बहुत ज़्यादा है। और दूसरा व्यापार के मामले में मसाला भारत का, आप जानते हैं कि आज भी भारत का मसाला पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा मंगाया जाता है। मसाला भारत का बड़ा इंपॉर्टेंट था, तो मुख्य रूप से यह मसाला के व्यापार के लिए ही आए थे। तो अपने साथ विदेशी पैसा या जो भी कांच कांच का वस्तु भी लाए थे, यानी कि शीशे से बनी हुई वस्तु और भी चीज़ें लेके आए थे, और यहाँ से मसाला लेके गए थे, मसाला। और कहते हैं कि वास्को डिगामा जब केरल के तट पे पहुंचा और जमोरिन वहां का राजा था, जमोरिन मैंने लिखा है, जमोरिन वहां का राजा, उससे जब मिला तो उससे मिला और फिर मसाला लिया। तो मसाला लेने के बाद जब वो वापस जाता है और इसी रास्ते से वापस जाता है, इसी रास्ते से, और पुर्तगाल पहुंचता है, ध्यान दीजिएगा, उस मसाले को साठ गुना ज़्यादा, मतलब एक रुपया का सामान साठ रुपया में बेचा। आप समझ लीजिए, यानी साठ रुपया का खरीदा होगा तो छत्तीस सौ, समझ रहे ना, छिया एक छत्तीस, तो छत्तीस सौ रुपया में बेचा। एक रुपया का सामान साठ रुपया में बेचा, साठ गुना ज़्यादा फायदा हुआ। एनसीईआरटी का लाइन बता रहे हैं कि उसको साठ गुना ज़्यादा फायदा हुआ। इतना फायदा देख करके तो पागल हो गया ये सब एकदम, वो तो लग रहा था कि पगला जाए, कहीं हॉस्पिटल में ना भर्ती हो जाए, इतना फायदा हुआ था वहाँ पर। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये जो पॉइंट है इसको आप बड़ा ध्यान से देखिएगा अभी पूरे मैप को, और मैं इसलिए इसको बड़ा रॉ की तरह बनाया हूँ क्योंकि मैंने ज्योग्राफी पढ़ाया और मुझे पूरा आशा है कि ज्योग्राफी में आपने चीज़ों को अच्छे तरीके से देखा है। अरबियन कंट्रीज और ये आपका किस तरीके से आ, क्या बोलते हैं, भूमध्य सागर और लाल सागर, ये लाल सागर है, ठीक है, इसको यहाँ पे मिलाती है सुएज नहर, ठीक है ना, और ये आपका मिस्र है, मिस्र है। तो ध्यान दीजिएगा ये पूरा का पूरा जो कहानी है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के बिल्कुल साउथ अफ्रीका के नीचे से जाते हुए वाला, यही है आपका क्या आ, क्या बोलते हैं, केप ऑफ गुड होप है, यही है आपका केप ऑफ गुड होप, यही है आपका केप ऑफ गुड होप, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। तो फिर हमने क्या कहा था कि केप ऑफ गुड होप से आया था, यहाँ पे कालीकट में पहुंचा था, केप ऑफ गुड होप से होकर के आया था, यानी आशा अंतरीप, हिंदी में मिल जाएगा बेटा, हिंदी में परेशान नहीं होंगे, आशा अंतरीप जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो आशा अंतरीप से आया था और कालीकट का राजा उस समय कौन था? जमोरिन, केरल, कालीकट का राजा कौन था? जमोरिन। तो ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि सबसे पहले पुर्तगालियों ने किससे हाथ मिलाया, वास्को डी गामा ने किससे हाथ मिलाया? तो ये हाथ मिलाना एक सेंस क्या है कि किससे उसकी मुलाकात हुई थी भारत में, तो जमोरिन से उसकी मुलाकात हुई थी भारत में। चलिए ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद पुर्तगाली जब यहाँ पे व्यापार करने के लिए आता है, और व्यापार करना जब पुर्तगाली शुरू करता है, सॉरी, ठीक है, व्यापार करना जब पुर्तगाली शुरू करता है तो धीरे धीरे उसके व्यापार पे एक तरीके का अधिकार होना शुरू हो जाता है, यानी कि एक अधिकार करना शुरू कर देता है उस पूरे का पूरे समुद्री मार्ग पे और भारत के साथ व्यापार पे, अपने तरीके से, अपने तरीके से कार्टेल बना बना करके। उसमें होता क्या है, तो उसमें होता यह है कि थोड़ा सा मैं आपको फिर, फिर से मैप की तरफ ले चलूँ, <clears throat> एक मिनट, सॉरी, मैप की तरफ अगर फिर थोड़ा सा लेके चलूँ तो पुर्तगाली चूंकि ये रास्ता ढूंढे थे भारत तक आने का, आप देख रहे हैं ये रास्ता भारत तक आने का उन्होंने ढूंढे थे, तो जो कोई भी दूसरा देश आगे चल करके इस रास्ता से व्यापार करना चाहता था, पुर्तगाली उससे टैक्स वसूलते थे चुंगी के रूप में, या तो टैक्स दो और अगर टैक्स नहीं दोगे तो तुम्हारे जहाज को डुबा दिया जाएगा। स्पेन के जहाज को, स्पेन के जहाज़ को, उसके बाद फ्रांस के जहाज़ को या इंग्लैंड के जहाज़ को शुरू में बहुत ज़्यादा इसने नुकसान पहुंचाया। किसने? पुर्तगालियों ने, क्योंकि पुर्तगालियों का नौसेना बड़ा मजबूत था और नौसेना के बल पे ही ये आगे बढ़ रहे थे। लेकिन ठीक इसी समय एक नए साम्राज्य का उदय होता है, एक नया चीज बड़ा तेजी से फैल रहा होता है और उसको इस्लाम बोलते हैं। ठीक इसी समय बहुत तेजी से फैल रहा था, बहुत ही ज़्यादा तेजी से, और उस इस्लाम के का जो क्षेत्र था पूरा का पूरा, ये पूरा मिडिल एशिया, ठीक है, भारत का, भारत में तो आप जानते ही था ही, तो भारत का क्षेत्र और यहाँ पे अरबियन, मतलब मिला जुला करके ये पूरा क्षेत्र इस्लामिक क्षेत्र था। ये ये क्षेत्र देखो, Iran, Iraq, Tajikistan, Turkmenistan, Bharat, Bharat पे शासन था तो भारत, भारत, अरब, अरब कंट्रीज वगैरह, ये ये मिस्र वगैरह, इस सब पर किसका? इस्लाम का था। तो यहाँ पे पुर्तगाली और इस्लाम के बीच में ये, ये यहाँ पे क्या हुआ? संघर्ष हुआ, पानी पे, पानी पे संघर्ष हुआ। किस लिए? इस रास्ते को लेकर के, व्यापार को लेकर के। जो इस्लाम पूरा का पूरा साम्राज्य था अलग अलग तरीके से, वो अपने तरीके से चाहते थे कि यहाँ से टैक्स वसूले, मेरे तरीके से व्यापार हो, जबकि पुर्तगाली अपने तरीके से करते थे। एक दूसरा बात यह है कि आप कहेंगे सर इधर से क्यों आया, तो उस समय तक सुएज नहर भी नहीं बना था, एक। और दूसरा क्या है, चूंकि ये इस्लाम साम्राज्य के अंतर्गत था तो इस रास्ते से व्यापार करना, यानी कि भूमध्य सागर के रास्ते से व्यापार करना बहुत ज़्यादा महंगा था, क्योंकि यहाँ पर आपको मिस्र में आकर के अपने सामान को उतार देना, या अरब कंट्रीज में आकर के अपने सामान को उतार देना, आप जानते हैं कतर वतर बहरीन में, और वहाँ से फिर पानी के रास्ते से भारत तक पहुँचाना, ये बहुत महंगा था, टैक्स बहुत वसूल करते थे जो इस्लामी साम्राज्य के उस समय के लोग थे, ठीक है। तो इसने एक नया रास्ता अपनाया, ये वाला रास्ता, तो अगर आपसे कहेंगे कि नया रास्ता किस लिए, तो नया रास्ता भारत से व्यापार या ईस्ट में पूर्व की तरफ व्यापार करने के लिए, चूंकि इस्लामी साम्राज्य उसे टैक्स ज़्यादा वसूलते थे तो उसके कारण भी व्यापार के लिए एक रास्ता ढूंढा। और चूंकि उस समय के लोग बड़े ही साहसी थे, साहसी किस लिए थे, साहसी होना जरूरी था क्योंकि ये लोग गरीब थे, ये लोग अमीर थोड़ी थे, ये लोग गरीब थे और हम अमीर थे। तो अब जो गरीब होता है वो तो काम करने के लिए जाएगा ना, तो एक तरीके के समझ लीजिए कि व्यापार के लिए कि हम उस देश से व्यापार करेंगे तो हमारे देश में भी समृद्धि आएगा, इस भाव से वो भारत में या भारत से के आसपास के देशों में आए थे। इस बात को भी समझ में रखिएगा। तो रास्ता भी समझ में आ गया आपको, भारत आने का बात भी समझ में आ गया और पूरा कर्टेल भी समझ में आ गया कि किस तरीके से वो टैक्स वसूल करते थे उस पानी के रास्ते पे। कौन? पुर्तगाली। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, तो पुर्तगाली जब लगा कि हमारा व्यापार ठीक ठाक चल रहा है और भारत के साथ एक संपर्क बढ़िया हो गया है, तो उसने क्या किया कि सैनिक वगैरह भी डिप्लॉय करना शुरू कर दिया, सैनिक भारतीय लोगों को सैनिकों में भर्ती करना शुरू कर दिया और वहाँ पे एक तरीके का पूरा का पूरा कंपनी और उसकी सपोर्ट के लिए पूरा सैनिक रखना शुरू कर दिया। तो वो जो कंपनी बना, वो कंपनी जो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी कहलाया, उसके पहले गवर्नर थे, पहले गवर्नर फ्रांसिस्को द अल्मीडा। और यहाँ से एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले गवर्नर कौन थे, तो फ्रांसिस्को द अल्मीडा जो है ना पहले गवर्नर थे पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी का। चलो ठीक है, कब आए थे पहली बार पुर्तगाली? चौदह सौ अंठानवे में आए थे। चलो दूसरा पॉइंट, चलिए तो फ्रांसिस्को द अल्मीडा के बारे में कहा था कि इन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी को अपनाया था। जो बात मैंने अभी समझाया है ना कि किस तरीके से पानी में संघर्ष होता था, किस तरीके से रास्ता को यूज करने के लिए टैक्स देना होता था, ये, ये इसी को ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है। यही ब्लू वाटर पॉलिसी है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिए, ठीक है। चलिए ब्लू वाटर पॉलिसी हो गया। उसके बाद जो दूसरा गवर्नर आया वो था अल्फोंसो द अल्बुकर्क, ठीक है। देखो पहला अलमीरा है, बताओ कैसा कैसा नाम है। अलमारी हम अपने घर में रखते हैं, नाम ही रख लिया, खिड़की रख लो, दरवाजा रख लो, अब अल्फोंसो रख लिया है। हमारे यहाँ अल्फांसो आम होता है, होता है ना हमारे यहाँ आम, है ना, जीआई टैग भी मिला हुआ है आपको मालूम है। तो अल्फोंसो द अल्बुकर्क है, ये सेकेंड गवर्नर है। क्या है ये? सेकेंड गवर्नर है। Introduce the policy of imperialism, यानी कि अब ये भारत में साम्राज्यवाद की नीति अपनाना शुरू कर देता है, यानी कि हस्तक्षेप की नीति। किसमें हस्तक्षेप की नीति? राजाओं के अंदर हस्तक्षेप की नीति शुरू कर देता है, ये बात समझ लीजिएगा। और देखिए यहाँ पे क्या किया, गोवा को कैप्चर किया बाजीराव बीजापुर से, यानी कि 1510 में गोवा को पुर्तगालियों ने कब्जा किया 1510 में, और तब से गोवा इसके पास है। और जब गोवा को कब छोड़ा? उन्नीस सौ बासठ में गोवा को, गोवा को छोड़ा। तो आप समझ लीजिए कि अगर कोई बंदा 1510 में गोवा को कब्जा किया है और छोड़ा कब है? उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में जाके गोवा को छोड़ा है अगर, तो कितने साल तक कब्जा किया? दो, पाँच और ये आ गया चार, साढ़े चार सौ साल तक पुर्तगाली जो है ना गोवा को अपने पास रखा, साढ़े चार सौ साल तक, चार सौ बावन साल तक आप देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है, मैं वीवीआई कर दूं। एग्जाम का क्वेश्चन क्या बना है कि गोवा को किससे छीना गया था, तो बीजापुर से छीना गया था। और आपको मैं बता दूं कि आपने बीजापुर पढ़ा था, कैसे पढ़ा था, तो बीजापुर आपने पढ़ा था कि जब हमने बहमनी साम्राज्य पढ़ाया था उस समय मैंने आपको बीजापुर बड़ा पढ़ाया था और गोलकुंडा पढ़ाया था आपको। उसी समय बहुत सारे बरार, बीदर वगैरह की जो राजधानियां वगैरह थे उसके बारे में हम लोगों ने बात किया था। ये अहमदनगर पढ़ाए थे बहमनी के टूटने के बाद, और बीजापुर का गोल गुंबद भी मैंने आपको दिखाया था। तो ध्यान रखिएगा, उसी बीजापुर से, उसी बीजापुर से गोवा छीन लेता है पुर्तगाली। देखिए मैंने क्या कहा कि इंपेरियलिज्म का एक पॉलिसी यानी कि साम्राज्यवाद की नीति एक अपनाना शुरू करता है, हस्तक्षेप की नीति, इंटरफियर करना शुरू करता है भारतीय पॉलिटिकल सिस्टम में। और ये जो भारतीय पॉलिटिकल सिस्टम में जो हस्तक्षेप, और एक तरीके का ये पहला हस्तक्षेप है भारतीय पॉलिटिकल सिस्टम में, वो दिखता है हमें गोवा के कैप्चर करने से, ठीक है। चलो उसके बाद अगला जो आ, क्या बोलते हैं गवर्नर है वो है Nino da Cunha, Nino da Cunha, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इसने कोचीन से गोवा को कैपिटल शिफ्ट किया। अब पॉइंट यह है कि जब इस, इन भारत में आए थे तो इन्होंने पहला कैपिटल कहाँ बनाया था, कोचीन। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि Cochin was the early capital of Calicut, ये एक पॉइंट। अब इसने क्या किया, कोचीन से क्या कर लिया, गोवा अपना कैपिटल शिफ्ट कर लिया। फिर दीव को दीव को जीता, जो आप जानते हैं दमन और दीव बहादुर शाह से गुजरात के, ठीक है, दीव को जीत लिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है अल्बुकर्क, याद रखिएगा, अल्फांसो आम और Francisco Almeida, blue water policy, ये इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, और वास्को दा गामा इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, एग्जाम के पॉइंट के हिसाब से। मेरे हिसाब से क्या कहता है, एग्जाम के पॉइंट के हिसाब से हम कहते हैं। चलिए ठीक है, अब एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं जरा मैं इसको समझा दूं, ठीक है। <clears throat> इंटरेस्टिंग पॉइंट, इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है कि बहुत जब चीज़ें आगे बढ़नी शुरू होती है और बहुत आगे बढ़ जाते हैं, देखो चौदह सौ अंठानवे में आया और सोलह सौ इकसठ की बात बता रहे हैं, तो पुर्तगाल के राजकुमारी की शादी, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, गौर से समझिएगा। पुर्तगाल के राजकुमारी की शादी इंग्लैंड के राजकुमारी या इंग्लैंड के राजा से होता है, चार्ल्स से। चार्ल्स द्वितीय नाम है, मैंने यहाँ पे शायद लिखा हुआ है, चार्ल्स द्वितीय, ठीक है। तो चार्ल्स द्वितीय से होता है और पुर्तगाल के राजकुमारी का नाम है कैथरीन। तो उसकी शादी होती है। तो पता है पुर्तगाली जो है ना दहेज में बम्बई दे देता है, पुर्तगाली दहेज में बम्बई देता है, ऐसे जैसे उसका बाप का संपत्ति है। चलो दे दिए दहेज में बम्बई, समझ रहे हो ना, मोटरसाइकिल नहीं, कार नहीं, बम्बई दे दिए दहेज में। अब कभी सुनोगे कि कोई जो है ना इलाहाबाद दे दिया दहेज में, तो आप समझ रहे हो ना, वही बात है। चलो तो यही बात था यहाँ पे, इसी को मैंने यहाँ पे बताया है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हिंदी में है जिसके बारे में हमने बात किया था, है ना, Vasco da Gama, Vasco da Gama पुर्तगाली, ये बात हमने बताया आपको। उसके बाद फ्रांसिस्को अल्मीरा अल्बुकर्क, ठीक है, साम्राज्यवाद की नीति है। और यहाँ पे गुजरात के बहादुर शाह से द्वीप छीना और फिर पुर्तगालियों जे, ये पॉइंट यहाँ पे हमने आपको बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों करते हुए चल रहे हैं, ठीक है, ऊपर में हिंदी नीचे में इंग्लिश, जहाँ भी जैसा है सब कुछ करते चल रहे हैं। उसके बाद हम लोग अब पुर्तगालियों के यहाँ पे रोकते हैं और अब हम बात करते हैं अंग्रेजों के बारे में, यानी कि अब अंग्रेज जो हमारे देश में आते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करता है 1600 में, कहाँ? लंदन में। 1600 में, सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करता है लंदन में। और जिस समय ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना करता है उस समय भारत का सम्राट, भारत का सम्राट, सम्राट, ये एग्जाम का क्वेश्चन है, याद रखिएगा बेटा, अकबर होता है। भारत का सम्राट कौन होता है? अकबर होता है, जिस समय वो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करता है इंग्लैंड में। क्योंकि आप जानते हैं कि अकबर का टाइम पीरियड क्या है, तो अकबर का अगर टाइम पीरियड मैं बताऊं तो 1556 से लेकर के 1605 अकबर का टाइम पीरियड है। 1556 से 1605 अकबर का क्या है, टाइम पीरियड है, ये बात आप जानते हैं अच्छे तरीके से। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय में भारत का सम्राट कौन था? अकबर था। अब कुछ लोग जहांगीर टिक करके आते हैं, नॉर्मली पूछा जाए बच्चों से तो एक झटके में जहांगीर बोलते हैं, जहांगीर नहीं था, याद रखिएगा, क्योंकि जहांगीर के दरबार में हॉकिंस सबसे पहले आया था और थॉमस रो दूसरा था जो आया था। और फिर 1613 में पहला सफल फैक्ट्री मसूलीपट्टनम, सॉरी सूरत बताया था, सूरत में असफल फैक्ट्री था, मसूलीपट्टनम में सूरत फैक्ट्री, पहला फैक्ट्री सूरत में खोलता है, ठीक है, उसके बाद मसूलीपट्टनम में खोलता है दूसरा फैक्ट्री। तो ध्यान रखिएगा, अब ये बाद में भारत में आए हैं, 1608 और 1613 की बात हो रही है, लेकिन जब कंपनी बनी थी तो वो सन 1600 में बना था। और कंपनी कहाँ बनी थी? तो कंपनी बनी थी इंग्लैंड में। तो उस समय भारत का राजा कौन था? तो अकबर था। उस समय भारत का राजा कौन था? अकबर था, क्योंकि अकबर का टाइम पीरियड 1605 तक है, जैसा कि आप देख रहे हैं, देख रहे हैं ना, 1605 तक अकबर का टाइम पीरियड है, 1556 से लेकर के। ये बातें हमने पहले भी बताई है, अभी मैं आपको एक बार दोबारा बता रहा हूँ। चलो ठीक है, आगे अगला पॉइंट यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि ये तो हो गया आपके इंग्लैंड में कंपनी की स्थापना की बात। अच्छा, एक चीज यहाँ पे बड़ा ध्यान देने वाली बात है कि सब भारत क्यों आना चाहता है। तो जैसा कि आपने मध्यकालीन प्राचीन भारत में देखा, प्राचीन भारत में मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर लूँ, ठीक है, ताकि हमारा एडजस्ट हो जाए। प्राचीन भारत में देखा तो आप क्या देखते हैं कि आर्य लोग आए। कौन आया? आर्य आया। प्राचीन भारत में जब आप देखते हैं तो आर्यन आए, ठीक है। जब मध्यकालीन भारत की बात करते हैं हम, मध्यकालीन भारत की, अच्छा प्राचीन भारत में सिर्फ आर्य ही नहीं आए, सॉरी आर्य आए, आगे चल करके शक आया, शक आया, सिथियंस आए, सिथियन आए, ठीक है, आ, उसके बाद सिथियन आए, कुषाण आया, ठीक है, कुषाण आया, ये सारे आए कब? हून आया, हून आया, ये सारे के सारे कब आए? प्राचीन भारत में आया। ये विदेशी लोग हैं सब के सब। उसके बाद जब मध्यकालीन भारत की बात करते हैं, मध्यकालीन भारत की, तो उस समय कौन कौन आया? तो उस समय अरब आया, तुर्क आया, अरब आया, तुर्क आया, अफगानी आया, अफगानी आया, ये सब आए, ये सब आए मध्यकालीन भारत में। और जब प्राचीन आधुनिक भारत की बात करते हैं, आधुनिक भारत की, आधुनिक भारत की बात करते हैं तो भारत में कौन कौन आया? मैं फिर से एक बार कलर चेंज कर दूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। जब आधुनिक भारत की बात आया तो भारत में आया पुर्तगाली आए, पुर्तगाली आए, ठीक है, अंग्रेज आए, अंग्रेज आए, फ्रांसीसी आए, फ्रांसीसी आए, पुर्तगाली आए, अंग्रेज आए, फ्रांसीसी आए, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे डच आए, डच जिसको हॉलैंड या नीदरलैंड कहते हैं, डच आए, ये सब आए, ठीक है, ये सब आए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इतने सारे लोग जो हमारे यहाँ आ रहे हैं, जो कि आपको दिखाई दे रहा है, आर्य, शक, सिथियन, कुषाण, हून, अरब, तुर्क, अफगानी, पुर्तगाली, अंग्रेज, फ्रांसीसी, डच, इनमें से बहुत सारे लोग तो यहाँ तक के लोग, यहाँ तक के लोग तो भारत के ही बन के रह गए, ठीक है। नीचे वाले लोग वापस चले गए अपने अपने देश, लेकिन इनमें भी बहुत सारे लोग हमारे देश में रह गए। आप पांडिचेरी में चले जाइए, बहुत सारे फ्रांसीसी आपको मिल जाएंगे। आप गोवा में चले जाइए, बहुत सारे पुर्तगाली आपको मिल जाएंगे। अंग्रेज तो आप जैसे जान रहे हैं कि पूरे भारत में किस तरीके से धीरे धीरे करके अपना पाँव पसारने की कोशिश कर रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, ये सारे लोग किस लिए आए, किस लिए आए, भारत क्यों आएगा? अगर मान के चलो कि भारत गरीब है, हम हमेशा से मान के चलो अगर गरीब थे तो किस लिए आओगे? नहीं आएगा तुम्हारे यहाँ जब तक तुम अमीर नहीं। आज अमेरिका क्यों जाते हैं, कनाडा क्यों जाते हैं आप कमाने के लिए? क्योंकि उसके पास पैसा है, आप काम करेंगे पैसा देगा, ठीक है। तो आज साम्राज्यवाद की बात तो नहीं है कि आप वहाँ पे कब्जा कर लेंगे, लेकिन आप जानते हैं कि कनाडा में हमारे कितने सिख भाई हैं और वहाँ पे सांसद चुने जाते हैं, वहाँ के सांसद क्या बोलते हैं, संसद के सदस्य चुने जाते हैं, ठीक है। और इंग्लैंड में तो सुनने वाले हैं कि नया प्रधानमंत्री जो बनने वाला हो भारतीय ओरिजिन है। तो ये चीज़ें धीरे धीरे प्रोसेस हो रही है। लेकिन ये लोग आए थे क्योंकि हम अमीर थे, हमारे यहाँ पैसा कमाने के लिए आए थे, हमारे पास संपत्ति बहुत था। बस सिंपल बात यही मन में सोच लो, क्योंकि तुम लोभ लालच से आया है और चूंकि हम लोग सीधे साधे लोग थे तो हमारे साथ इन लोगों ने छल कपट किया है। बस ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं। तो East India Company established on 1600 in London, और उस समय जो भारत के सम्राट हुआ करते थे वो हुआ करते थे अकबर, अकबर महान हुआ करते थे। चलिए ठीक है, ये बातें हम लोगों ने पहले कर लिया कि कैप्टन हॉकिंस जहांगीर के दरबार में आया था 1609 में, ये बात अभी भी हम कर रहे हैं। थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आया 1615 में, ये भी बात हम यहाँ पे कर रहे थे। चलिए अब अगला पॉइंट क्या है वो देखिए, जो एग्जाम का भी क्वेश्चन बन गया है कई बार, कि सुतानती, कालीकाता और गोविंदपुर, ये तीन जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, सुतानती, कालीकाता और गोविंदपुर, ये तीन जो आपको दिखाई दे रहा है, तीनों को मिला करके कलकत्ता बन जाता है, जिसको आज कोलकाता कहते हैं। तो इन्होंने कोलकाता किसको किसको मिला के बनाया? सुतानती, कालीकाता और गोविंदपुर। और कलकत्ता को फिर फोर्टिफाइड भी किया गया सोलह में और उसका नाम दिया गया फोर्ट विलियम। ये इंपॉर्टेंट एग्जाम का क्वेश्चन है, वीवीआई है, ठीक है। सेंट फोर्ट जॉर्ज और फोर्ट विलियम दो तरीके के फोर्ट बनाया गया था। तो फोर्ट विलियम कलकत्ता के फोर्ट को कहा गया था, कलकत्ता के। और पहला फैक्ट्री इनका सूरत में है 1613 में। और पुर्तगालियों का पहला कहाँ है? कोचीन में, याद रखिएगा। और इंग्लिश का यानी कि अंग्रेजों का पहला कहाँ है? सूरत में 1613 में, पक्का। चलो इंग्लिश के बाद अभी हम अंग्रेजों के साथ आगे बढ़ जाएंगे, यहाँ पर रुकने का कोई मतलब नहीं है। किस लिए? क्योंकि हमें पूरा आधुनिक भारत में अंग्रेज ही अंग्रेज पढ़ना है, तो रुकने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है रुकने का, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं, हम लोग डच के बारे में बात करते हैं। डच, ठीक है, डच यानी कि इसको हम कह दे हॉलैंड, हॉलैंड कह दे, ठीक है, या इसको कह दे नीदरलैंड, इसको क्या कह दे? नीदरलैंड कह दे, ठीक है। एम्स्टर्डम राजधानी है, ध्यान रखिएगा। डच कह दे, हॉलैंड कह दे, एक मिनट सॉरी, डच कह दे, हॉलैंड कह दे या नीदरलैंड कह दे, नीदरलैंड, ठीक है, नीदरलैंड कह दे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ये इस, इस कंपनी की स्थापना कब हुई थी? डच ईस्ट इंडिया कंपनी का 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना हुआ था 1602 में। वो था ईस्ट इंडिया कंपनी जो अंग्रेजों का था, और ये है डच ईस्ट इंडिया कंपनी। उससे पहले आपने देखा पुर्तगाली कंपनी, ठीक है। पहली फैक्ट्री कहाँ बनाया? मसूलीपट्टनम में, जो आंध्र प्रदेश का मछलीपट्टनम है। और बैटल ऑफ बेदरा जो सत्रह सौ उनसठ में बैटल ऑफ बेदरा है इंग्लैंड और डच के बीच में, वहां से डच पावर भारत से समाप्त हो जाता है, डच पावर। अब जरा देखते हैं कि ये है क्या, किस तरीके कहानी है। थोड़ा कहानी सुनिएगा, कहानी सुनना जरूरी है क्योंकि इससे याद रह जाएगा आपको। दरअसल हुआ ये था कि जब भारत में सारे लोग आना शुरू हुए तो सबसे पहले जानते हैं कि पुर्तगाली आए और पुर्तगाली अपना सत्ता की स्थापना करना शुरू कर देता है। ये बात आप समझ लीजिए, क्योंकि आपने देखा किस तरीके से उसने गोवा को छीना था, ठीक है ना। चलिए 1510 में ही उसके बाद आप देख रहे हैं कि अंग्रेज आए, अंग्रेज भी सोलह अंग्रेज कंपनी की स्थापना हुआ और 1608 तक अंग्रेज भारत में आ जाते हैं, सूरत में अपनी कंपनी की स्थापना करता है, ठीक है। उसके बाद डच आए, आप देखेंगे आगे फ्रांसीसी आए। तो ये सब के सब जो आए ना व्यापार करने के लिए तो आए शुरू में, लेकिन सब के सब राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिए। आपने गोवा का एक प्रमाण देखा, आप इंग्लिश का प्रमाण देखेंगे, आप आगे आगे मैं बताऊंगा, फिर आप फ्रांस में देखेंगे। तो जो एक राजनीतिक प्रतिद्वंदिता जो था, जिसको बोलते हैं ना व्यापारिक प्रतिद्वंदिता से राजनीतिक प्रतिद्वंदिता तक की जो शिफ्ट होने की पूरी कहानी थी, और इसमें जो पूरा का पूरा कॉम्पिटिटिव एक पूरा माहौल था, उसमें अंग्रेज विजय हो जाता है अंतिम में, और पूरे भारत में वो एक छत्र रूप से काम करता है। तो ध्यान दीजिएगा, अंग्रेजों का एक बड़ा सिंपल पॉलिसी था, और वो पॉलिसी क्या था, या तो व्यापारिक प्रतिस्पर्धा में या तो अच्छे सामान को ला करके और जो आपका प्रतियोगी है उसको रिप्लेस कर दो, या फिर जो सामान प्रतियोगी को राजनीतिक रूप से रिप्लेस कर दो, ताकि यहाँ पे सिर्फ हमारा सामान ही बिक सके और कोई दूसरा आए ना। मतलब बाजार में एक एकाधिकार का कंसेप्ट, जो मोनोपोली वाली मार्केट होती है ना, वो यहाँ पे कहीं ना कहीं अंग्रेजों के दिमाग में चल रहा था। इस बात को समझिएगा कि खरीदार तो बहुत होंगे, खरीदार तो पूरा भारत है, लेकिन बेचने वाला सिर्फ मैं रहूंगा, ऐसा करके। तो इसी पूरा कॉम्पिटिटिव जो पूरा कहानी चल रही थी, उसमें एक लड़ाई होता है किसके साथ, डचों के साथ, बेदरा का लड़ाई, ठीक है, जो कि मैंने हमने देखा बैटल ऑफ बेदरा सत्रह सौ उनसठ साठ में, ठीक है। तो बेदरा की लड़ाई होती है और इस बेदरा की लड़ाई में डचों को अंग्रेज हरा देते हैं, और यहाँ पर डचों को हारने के बाद डच भारत से लगभग पलायन हो जाता है। मैं एक बार तो नहीं कह रहा हूं कि भाग गए सबके सब, अब आए नहीं, नहीं, लगभग पलायन हो जाते हैं। और उस स्थिति में अंग्रेज को एक नया मार्केट जो है ना, जो डचों का मार्केट था, वो अंग्रेजों के कब्जों में आ जाता है। एक और एक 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 अंग्रेजों को एक मजबूती भी मिलता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और सत्रह सौ उनसठ से पहले अंग्रेज सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई लड़ चुका है, सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई लड़ चुका है, प्लासी की लड़ाई लड़ चुका है, ठीक है, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। तो कहीं ना कहीं अंग्रेज अब पॉलिटिकली और आ, क्या बोलते हैं, व्यापारिक रूप से, दोनों ही रूप से भारत पे वर्चस्व स्थापित करना शुरू कर देता है। सत्रह सौ उनसठ तक आते आते आप देखेंगे कि भारत में बहुत सारे चेंजेज आ जाते हैं। प्लासी की लड़ाई के बाद लगभग बंगाल पे अंग्रेजों का एक इनडायरेक्टली अधिकार हो जाता है, जो कि बक्सर उसको सपोर्ट कर देती है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। फिर उधर मराठा जो है ना, वो तेजी से बढ़ रहा था। सत्रह सौ इकसठ में मराठा का पानीपत के तीसरे लड़ाई में मराठाओं की हार होती, वहाँ मराठा कमजोर हो जाते हैं। यानी कि सत्रह सौ साठ तक आते आते बहुत सारी घटनाएं हमारे देश में हो चुकी होती है, जो कि अंग्रेज को एम्पावर करने का काम करता है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। और धीरे धीरे उन सारी घटनाओं को हम पढ़ते हुए चलेंगे। तो ये बात चूंकि डच को हमको आगे नहीं पढ़ना है और डच हम नहीं पढ़ेंगे तो हम अभी डच को निपटा लेते हैं यहीं पे कि भैया तुम्हारा काम खत्म हो गया, बेदरा का लड़ाई हो गया सत्रह सौ उनसठ में, अब तुम्हारा काम खत्म हो गया। तो अंग्रेज कितना चालाक है, समझ में आया ना, चालाक नहीं चोर है। अरे हम लोग थोड़ा सा थोड़ा सा ना शांत किस्म के लोग थे। चलो कोई नहीं, ठीक है। तो डचों के बारे में बात कर लिए। यहाँ पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो कुछ पॉइंट है उसको मैंने यहाँ पे लिखा है, आपको पीपीटी में मिल जाएगा। वो क्या है वो देखिए कि जो फैक्ट्री को स्टेबल करने का ऑर्डर है वो क्या है। सबसे पहले किसने फैक्ट्री एस्टेब्लिश किया, तो सबसे पहले देखते हैं पुर्तगालियों ने फैक्ट्री एस्टेब्लिश किया चौदह सौ अंठानवे में। उसके बाद इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में, उसके बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने फैक्ट्री स्थापना किया 1602 में, फिर डेनिश डेनमार्क 1616 में, फिर फ्रेंच आए सोलह में, सबसे बाद में फ्रेंच आए, सबसे बाद में। और ये बात भी ध्यान रखिएगा, सबसे पहले पुर्तगाली आए, आप जानते हैं चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा सबसे पहले पुर्तगाली आए, और सबसे बाद में पुर्तगाली गए उन्नीस सौ बासठ में, सबसे बाद में, सबसे बाद में पुर्तगाली गए, ठीक है। सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए, याद रखिएगा पुर्तगाली अपने देश से। चलिए ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। इसको इस क्रम को ध्यान में रख लीजिएगा एक बार, हालांकि हम पढ़ते हुए चल रहे हैं तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रह गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंच के बारे में, यानी कि फ्रांस के बारे में बात करेंगे, फ्रांस के बारे में, ठीक है। फ्रांस के बारे में जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ चौंसठ में होता है, और ये राज्य द्वारा, यानी कि यहाँ पे देखिएगा राज्य के संरक्षण में, कौन सा राज्य, तो फ्रेंच का जो राजघराना है वहां पर जो राजा है उसके संरक्षण में इस कंपनी की स्थापना हुआ, उसके संरक्षण में। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा, और इंग्लैंड का जो कंपनी का स्थापना हुआ था वो निजी रूप से था, हालांकि राजा का भी संरक्षण उसमें था लेकिन निजी रूप से ज़्यादा था वहाँ पे, ये बात याद रखिएगा। चलिए, इसने भी अपनी फैक्ट्री, पहली फैक्ट्री कहाँ बनाया, सूरत में। अंग्रेजों ने भी अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ बनाया था, सूरत में। दूसरा कारखाना इसका मसूलीपट्टनम है, अंग्रेजों का भी दूसरा कारखाना कहाँ था, मसूलीपट्टनम था, ठीक है, ठीक है। चलिए अब फ्रांसीसी के बारे में आगे हम लोग बात करते हैं। इसका एक गवर्नर हुआ करता था डुप्ले, बहुत ज़्यादा मजबूत गवर्नर था, तो हम इसके बारे में बात करेंगे डुप्ले के बारे में। चलो ठीक है, है ना। चलिए तो डुप्ले के बारे में हम लोग बात कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रांस के बारे में, और यहाँ पे हम लोगों ने किसके बारे में बात कर लिया, पुर्तगालियों के बारे में, डचों के बारे में, अंग्रेजों के बारे में और फ्रेंच के बारे में। इन सब के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे बात आपसे कर लिया है कि ये किस तरीके से भारत में आए और किस तरीके से आपसी संघर्ष को बनाया। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एंग्लो फ्रेंच वार। अच्छा, ये फ्रेंच को भी यहाँ पे हम समेट रहे हैं, जिस तरीके से पुर्तगाली सॉरी हाँ, पुर्तगालियों को जिस तरीके से हमसे समेटा, फिर हमने डचों को भी समेट लिया कि भैया डच जो है ना बेदरा की लड़ाई से वापस चले गए थे, हम फ्रांसीसियों को भी यहाँ पे समेट लेंगे। फ्रांसीसियों को समेटने के पीछे कारण क्या है, क्योंकि फिर आगे चल करके फ्रांसीसी सिर्फ संदर्भ में आएंगे, वैसे नहीं आएंगे। आगे हमको सिर्फ अंग्रेज और अंग्रेज के साथ ही बात करना है, उन्हीं के लिए काम करना है। तो ये बात समझ लीजिएगा, काम करना मतलब उनके ऊपर बात करना है, ये मेरे कहना कहने का मतलब है। चलिए तो एंग्लो फ्रेंच वार देखते हैं। आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, पहला आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, फर्स्ट आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध 1746 से 1748 के बीच में होता है। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। और ये ऑस्ट्रियन सक्सेशन का युद्ध था, ट्रीटी ऑफ एक्स-ला-शापेल से इसको समाप्त किया गया। अब क्या है वो मैं बताता हूँ, हर चीज़ का कहानी को सुनिएगा अच्छे से। दरअसल हुआ ये था कि इंग्लैंड और फ्रांस जो है ना बड़ा प्रतिद्वंदी थे। इंग्लैंड और फ्रांस, ये इंग्लैंड और फ्रांस हमेशा एक दूसरे से प्रतिद्वंदी रहे हैं। सप्तवर्षीय युद्ध भी लड़े थे जिसमें फ्रांस की हार हुई थी। तो फ्रांस और इंग्लैंड आज तक ये दोनों प्रतिद्वंदी है, आज तक ये दोनों प्रतिद्वंदी है। फ्रेंच अलग भाषा है, इंग्लिश अलग भाषा है, और एक टपने नहीं देता है अपने देश में इंग्लिश को फ्रेंच, इतना ज़्यादा एक दूसरे से आज भी कट्टर है। और जब भी कोई दूसरा देश लड़ाई करने आएगा तो दोनों एक हो जाता है। ये भी बात है कि दूसरा देश से लड़ाई हुआ तो दोनों एक हो जाएगा, लेकिन वैसे दोनों क्या है, कट्टर है, बहुत ज़्यादा कट्टर है। इस बात को ध्यान में आप रखेंगे। चलो ठीक है, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि फ्रेंच का लड़ाई जो हुआ था अंग्रेज के खिलाफ, तो अंग्रेज और फ्रेंच की लड़ाई तो पुरानी लड़ाई है, पुरानी लड़ाई थी, ये कोई नई लड़ाई नहीं थी। भारत में आने के बाद लड़ाइयाँ बढ़ जाती है, व्यापार को लेकर के, बाजार को लेकर के, और आ, क्या बोलते हैं, राजनीतिक हस्तक्षेप को लेकर के, जैसा कि हम चर्चा करते हुए चले आ रहे हैं। राजनीतिक हस्तक्षेप हस्तक्षेप का मतलब होता है कि राजाओं में हस्तक्षेप करना, राजनीतिक हस्तक्षेप यही होता है। ठीक है, चलो तो हो क्या रहा था कि इंग्लैंड और फ्रांस कहीं बाहर दुनिया में कहीं भी लड़ाई कर रहे थे, अपने इंग्लैंड यूरोप में लड़ाई कर रहे थे, वो वहाँ पे लड़ाई कर रहे थे। ठीक है, उस लड़ाई का जो हम देखते हैं, उस लड़ाई का प्रभाव हमारे भारत में भी पड़ता है। तो वहाँ यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के लिए लड़ रहे हैं, माने कि ऑस्ट्रिया पे किसका शासन होगा। ऑस्ट्रिया एक साम्राज्य हुआ करता था, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया एक देश अभी भी आप जानते हैं, और एक साम्राज्य हुआ करता था जहाँ का फ्रेडरिक महान था, फ्रेडरिक महान। तो ऑस्ट्रिया, अब उसके गद्दी पे कौन बैठेगा, इसको लेकर के इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में लड़ाई, यानी कि बेगाने के शादी में अब्दुल्ला दीवाना, ठीक है। तो अब दोनों में लड़ाई कर रहा है किस लिए भाई, ऑस्ट्रिया की गद्दी पे कौन बैठेगा। हर कोई चाहता है कि मेरा प्रभाव का बंदा बैठे, ठीक है। तो वो लड़ाई भारत तक पहुंच जाता है और फिर भारत में वो लड़ाई होना शुरू हो जाता है। वो लड़ाई कहाँ शुरू होना जाता है, भारत में। तो यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है कि यह ऑस्ट्रियाई उत्तराधिकार का युद्ध है या युद्ध था, ठीक है। इट इज़ नहीं, यहाँ पे था कर देंगे, ठीक है, और इज के जगह पे आप वाज कर देंगे। कभी-कभी मिस्टेक तो हो ही जाता है, आपको पता है। तो ऑस्ट्रियाई जो युद्ध था उसका ये प्रभाव था भारत में प्रथम एंग्लो फ्रेंच वार। मतलब देखो बुद्धि कैसा है, ये कुछ ऐसा ही है जैसे समझ लो कि हम किसी के साथ रहते हैं, अपने गांव के एक बंदे के साथ, यहाँ पे मान के चलो दिल्ली में, ठीक है। हमारे गांव में हमारे परिवार और उस बंदे के परिवार के बीच में लड़ाई हो गया, तो हम दोनों भी यहाँ पे दिल्ली में लड़ लिए, कहा है कि हमारे गांव में लड़ाई हो रहा है तुम तुम्हारे परिवार से। बात समझ में आया? वही बात यहाँ पे दिखाई देता है, ऑस्ट्रियन वार ऑफ सक्सेशन, यही चीज़ दिखाई देता है। तो फर्स्ट एंग्लो जो फ्रेंच वार था वो यही था कि यूरोप की लड़ाई भारत तक आ गया था। और इसको समाप्त कैसे किया गया, तो भारत में नहीं समाप्त हुआ, ये समाप्ति वही हुआ एक्सले सापेल की संधि से। यहाँ पे लिखा हुआ है ना एक्सले सापेल, ठीक है, चैपल लिखा हुआ है, सापेल हम लोग हमेशा से पढ़े हैं तो मैं सापेल नहीं बोल रहा हूँ। तो एक्सले सापेल की संधि से इसको समाप्त किया गया और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। और किस लिए एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि इसमें बेवकूफ़ी भरी लड़ाई है कि भैया वहाँ लड़ रहा था, भारत में उसके लिए लड़ लिया, तो भैया पूछ लो क्वेश्चन कि ये लड़ाई किस लिए हुआ था, तो लोग सोचेगा कि राजनीतिक के लिए हुआ था। नहीं नहीं, वो वहाँ ऑस्ट्रिया उत्तराधिकार का लड़ाई हमारे भारत में लड़ रहे थे लोग। खोपड़िया एकदम ढीला है। चलिए सेकेंड एंग्लो फ्रेंच वार, ये सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन के बीच में अगले ही साल फिर शुरू हो जाता है। देखो तो ये ये किस लिए हुआ था और ये कब खत्म हुआ, तो ये खत्म हुआ पौंडीचेरी के आ, क्या बोलते हैं ट्रीटी से। पौंडीचेरी के ट्रीटी मतलब पौंडीचेरी के संधि से, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, पौंडीचेरी के संधि से समाप्त हुआ। ध्यान रखिएगा संधि से क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी लड़ाई किस संधि से समाप्त हुआ है, इसलिए हम यहाँ पे आपको एग्जाम का क्वेश्चन वीवीआई कर देते हैं, ठीक है, पौंडीचेरी के संधि से। और यहाँ पर फ्रांसीसी का सबसे बड़ा गलती क्या था कि इसने डुप्ले को वापस बुला लिया, ये फ्रांसीसियों का सबसे बड़ा गलती था। अब जरा देखते हैं कि इसमें क्या है, कहानी सुनिए। कहानी ये था कि डुप्ले फ्रांसीसी गवर्नर था और बहुत ही ज़्यादा शार्प माइंड का था, बहुत ज़्यादा इतना शार्प था ना कि उस समय डुप्ले से बड़ा कोई गवर्नर भारत में और अंग्रेज़ों के पास भी नहीं था उस समय। और जब तक डुप्ले था यहाँ पे फ्रांसीसी आगे ही था भारत के सक्सेशन में, यानी कि भारत में आगे बढ़ने में ये आगे ही था, पीछे नहीं था अंग्रेज से कहीं।
डुप्ले को यहाँ से वापस जा भेजना बहुत जरूरी था। तो जब पौंडीचेरी की संधि हुई तो पौंडीचेरी की संधि में एक शर्त रखा गया कि डुप्ले को आप वापस बुला लीजिए, अंग्रेजों का शर्त था, बाकी हम आपका शर्त मानने मानने के लिए तैयार हैं। ये बात फ्रांसीसी मान गया। अब आप कहिएगा कि सर जब डुप्ले था इतना अच्छा कर रहा था तो क्यों वापस भेजा और फ्रांसीसी क्यों मान गया? तो फ्रांसीसी के मानने के पीछे कारण ये था कि फ्रांसीसी यहाँ अमेरिका में भी उलझा हुआ था, क्योंकि अमेरिका का बहुत बड़ा जो क्षेत्र है वो फ्रांसीसियों के हाथ में था। तो कहीं वो सोचता था कि ये क्षेत्र ना निकल जाए जो अमेरिकी कॉन्टिनेंट है वहाँ पे, नॉर्थ और साउथ दोनों अमेरिकी कॉन्टिनेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पे, अमेरिकी कॉन्टिनेंट। तो ये बात आप बड़ा गौर से समझिएगा कि जो साम्राज्यवाद की लड़ाई है ना, उसमें बहुत अलग-अलग हितों को भी देखा जाता है। अगर भारत के हित की सुरक्षा के लिए इंग्लैंड कुछ भी करने को तैयार था, या चूंकि भारत में उसका साम्राज्य बने रहे, तो ये बात भी मान लीजिए कि फ्रांस भी अपने कुछ साम्राज्य की सुरक्षा के लिए कुछ भी करने को तैयार था, क्योंकि हमारा भी साम्राज्य बना रहे। तो उसमें डुप्ले यहाँ पे नुकसान दे रहा था। क्या नुकसान दे रहा था? ठीक है, फ्रांसीसी यहाँ पे मजबूत स्थिति में डुप्ले की वजह से थोड़ा बहुत था, ठीक है, लेकिन डुप्ले की वजह से फ्रांसीसी को पैसे भी बहुत खर्च हो रहे थे, यानी कि कमाने से ज़्यादा खर्च हो रहा था, क्योंकि डुप्ले लड़ाई में बहुत विश्वास करता था, ये लड़ने में बहुत विश्वास करता था और बड़ा दिमागी तरीके से लड़ता था, ये बात था। तो कहीं ना कहीं ये बात भी फ्रांसीसियों को नागवार गुजर रहा था। और ऊपर से एक संधि हो गई इस लड़ाई के बाद, तो डुप्ले को वापस बुलाना, और डुप्ले वापस बुलाया और फ्रांसीसी भारत में सिमट करके पौंडीचेरी तक रह गया। ये भी बात उसका रिजल्ट हमें देखने में मिलता है। ठीक है, चलिए जो कि आगे दिख जाएगा। तीसरा एंग्लो Mysore वार हुआ और सॉरी एंग्लो फ्रांसीसी वार हुआ। ये बॉन्डी बास का युद्ध है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है 1760 में, एग्जाम का क्वेश्चन पूछा 1760 में, और पेरिस के संधि के साथ ही समाप्त हुआ सत्रह में, ठीक है, चलिए तो बॉन्डीवास का युद्ध एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछे हैं बॉन्डीवास के युद्ध से, तो आप एक बार ध्यान रखिएगा। और ये तीसरा जो एंग्लो फ्रांसीसी वार था, ये कहीं ना कहीं ये तय कर दिया कि अब भारत में विदेशी शक्ति के रूप में, विदेशी शक्ति के रूप में सिर्फ एक ही है और वह है अंग्रेज। ठीक है, क्योंकि बाकी सबको अंग्रेज रिप्लेस कर चुका है। इसके बाद फ्रांसीसी एकदम कमजोर हो गया है, पौंडीचेरी तक सिमट के रह गया है फ्रांसीसी। ठीक है, और थर्ड जो एंग्लो फ्रांसीसी वार है उसके बाद पौंडीचेरी तक सिमट करके फ्रांसीसी रह गया है। ठीक है ना, चलिए, और इससे पहले आपने देखा दूसरा और पहला फ्रांसीसी युद्ध, तो तीनों का पहला का आप एक्सला सापेल की संधि से, दूसरा आप देख रहे हैं कि पौंडीचेरी की संधि से, और तीसरा आप देख रहे हैं कि पेरिस की संधि से एंग्लो फ्रांस वार समाप्त हुआ। मैं बार बार एंग्लो Mysore करता हूं ना, क्योंकि मुझे उसके बारे में बात करना है, अभी बात करेंगे, आज ही बात करेंगे, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग।
अब हम लोग जो भारत में अंग्रेजों का एक्सपेंशन है उसके ऊपर में हम लोगों ने बात कर लिया, ठीक है। अंग्रेजों के एक्सपेंशन के ऊपर में बात, सॉरी सॉरी अंग्रेज जो विदेशी आक्रमणकारी आए थे, जो यूरोपियन आए थे, उसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया। अब एक्सपेंशन की बात करेंगे तो एक्सपेंशन किसका होगा, तो ब्रिटिश पावर का होगा, किसी और का नहीं होगा, ब्रिटिश पावर का होगा एक्सपेंशन, क्योंकि सारे पावर को तो ये रिप्लेस कर दिया है। तो हम देखते हैं कि किस तरीके से एक्सपेंशन होता है ब्रिटिश पावर का, यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले ब्रिटिश सत्ता का विस्तार, और सबसे पहला हमारे पास बंगाल। हम इसके बारे में सबसे पहले बात करेंगे ब्रिटिश सत्ता के विस्तार में। बंगाल, बंगाल के बारे में बात करें तो ये मुगल साम्राज्य का महत्वपूर्ण अंग था, मुगलों का, ठीक है, मुगलों का क्षेत्र था बंगाल। और उस समय के बंगाल में बिहार, झारखंड, जो उस समय का बंगाल था उसके अंतर्गत क्या-क्या आता था उसको अगर मैं जोड़ दूं कि क्या-क्या आता था उस समय के बंगाल में, तो बिहार, ठीक है, झारखंड, झारखंड, ठीक है, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, ठीक है, उड़ीसा का कुछ क्षेत्र, उड़ीसा, ठीक है, बांग्लादेश, बांग्लादेश, ठीक है, और उत्तर पूर्व के राज्य, उत्तर पूर्व के राज्य, ये सारे के सारे उस समय समझ लीजिए कि बंगाल के अंतर्गत आते थे। ये सारे के सारे, कितना बड़ा बंगाल था आप अंदाजा लगा लीजिए। कहते हैं कि सबसे समृद्ध, सबसे समृद्ध प्रदेश था, सबसे समृद्ध प्रदेश, ठीक है। एक इतिहासकार है, उन्होंने लिखा है कि अगर किसी का बंगाल पे अधिकार हो जाए, किसी का भी, किसी शक्ति का बंगाल पे अधिकार हो जाए और नौसेना उसका बहुत मजबूत हो, तो वो दुनिया में सिकंदर को भी हरा सकता है। अब समझ लीजिए कि बंगाल कितनी बड़ी बात थी, क्योंकि यहाँ से अकूत संपत्ति हाथ लगती थी, और जो अकूत संपत्ति थी मतलब अनलिमिटेड, कुबेर के खजाना भी इसके सामने शर्मा जाए, इतना ज़्यादा बंगाल के पास पैसे था। तो इसका मतलब है कि बंगाल सबसे इम्पोर्टेंट है और अंग्रेज सबसे पहले बंगाल पे ही ध्यान देता है। हो गया। आगे, जैसा कि मैंने कहा कि बंगाल मुगलों का क्षेत्र था। बंगाल किसका क्षेत्र था? मुगलों का क्षेत्र था बंगाल। तो मुगल जो है ना, मुर्शिद कुली खां को, मुर्शिद कुली खां को यहाँ का सूबेदार या दीवान बना के भेजता है, मुर्शिद कुली खां को फर्रुख सियर। उसके बाद सूबेदार या दीवान बना के भेजता है ना, मुगल का जो सम्राट था फर्रुख सियर।
आगे चल करके मुर्शिद कुली खां और अलवर्दी खां, ये दो भाई थे, तो मुर्शिद कुली खां बंगाल का नवाब बन जाता है और नवाब बनते ही स्वतंत्र व्यवहार करना शुरू कर देता है, ठीक है। स्वतंत्र व्यवहार किससे? स्वतंत्र व्यवहार मुगलों से। स्वतंत्र व्यवहार का मतलब क्या होता है वो एक बार अगर मैं आपको समझा दूं तो मैं कुछ इस तरीके से समझाऊंगा, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, मैं बताता हूं आपको। ये मुगल है, ठीक है, ये मुगल है। जब मुगल अपने चरम पे था, जब मुगल अपने चरम पे था तो इसकी सत्ता भारत में अहमदनगर या नीचे बीजापुर, बरार, बीदर, गोलकुंडा सब इसके सत्ता के अंतर्गत था, मुगलों के सत्ता के। और मुगल अपने सबसे चरम बिंदु पे औरंगजेब के समय पहुंचा था, औरंगजेब के समय में, औरंगजेब के समय में मुगल पहुंचा था अपने सबसे चरम बिंदु पे। ध्यान दीजिएगा मैं जो बातें समझा रहा हूँ, ठीक है, बड़ा अच्छे तरीके से। तो क्या हुआ कि औरंगजेब के मृत्यु के बाद जो बाद के जितने भी शासक आए मुगलों का, जो बहादुर शाह सबसे पहला था, फिर जहांदार शाह था, उसके बाद फर्रुख सियर था, ये तीन लगातार आए। उसके बाद मोहम्मद शाह रंगीला था, ठीक है, उसके बाद और भी लगातार शासक आते हुए चले गए। तो वो सारे के सारे शासक किसी काम के नहीं थे, यानी कि उनमें इतनी ताकत नहीं था कि इतने विशाल साम्राज्य को संभाल सके। कुछ शासक तो डर के मारे दिल्ली तक भी नहीं गए थे, पटना में ही रह गए थे एक शासक। तो पॉइंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि औरंगजेब के बाद मुगल जो है ना कमज़ोर हो गया, और जब जब सत्ता कमज़ोर होता है, जिसको बोलते हैं केंद्रीय सत्ता, तो जब जब केंद्रीय सत्ता कमज़ोर होगा तब तब विघटनकारी तत्व एक्टिव हो जाएंगे, यानी कि जो पतन की अवस्था में ले जाने वाले जितने भी एलिमेंट्स हैं सब के सब सक्रिय हो जाएंगे। और उसी सक्रियता का नतीजा था कि उस समय मुगलों से जब अलग होना शुरू हुए तो कौन-कौन अलग हुए? सबसे पहले अव-, अवध अलग हुआ मुगलों से, बंगाल अलग हुआ मुगलों से, ठीक है। नीचे में हम देखते हैं कि चीन की हैदराबाद, हैदराबाद का जो पूरा कहानी था वो अलग हुआ किससे? मुगलों से। तो ये सारे के सारे सत्ता धीरे धीरे अलग होना शुरू हो जाता है, ठीक है। ये मुगलों से अलग, क्योंकि ये मुगलों का ही सत्ता था, मुगल यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो हम अवध और बंगाल को पढ़ेंगे। तो स्वतंत्र व्यवहार करने का मतलब ये है कि अब ये रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उत-, मतलब क्या बोलते हैं, रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल नहीं है किसके प्रति? मुगलों के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं है। और ये अपना सिक्का ढालेगा, अपना सिक्का राजधानी अपना झंडा, झंडा सैनिक, सैनिक साम्राज्य, मतलब ये सब कुछ अब इसका अपना होगा, मुगलों से इसका कोई लेना देना अब नहीं होगा। इसी को बोलते हैं स्वतंत्र व्यवहार करना, यानी कि रिस्पॉन्स क्या बोलते हैं, इररिस्पॉन्सिबल हो जाना, किसके प्रति, मुगलों के प्रति। तो बंगाल का यही हाल था, मुर्शिद कुली खां जो है ना इररिस्पॉन्सिबल हो गया था। आगे चल करके अवध का भी यही हाल होता है, जब सआदत खां अवध को अलग कर देता है। हैदराबाद का भी यही होता है जब चीन किलिच खां अलग हो जाते हैं। तो ये जो नाम मैंने बताया है, इस नाम को आप अपने कॉपी में कम से कम ऐसे ही लिख लीजिए, ताकि एग्जाम में अगर कभी क्वेश्चन पूछे, हालांकि बड़ा मुश्किल है ये, बड़ा अंदर तक जाकर के चीज़ें चली जाती हैं, तो लेकिन फिर भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो स्वतंत्र व्यवहार का मतलब आपको समझ में आ रहा होगा। अब आ रहा होगा तो अब मैं फिर से एक बार बंगाल की तरफ चलता हूँ और बंगाल के बारे में बताता हूँ। तो बंगाल में क्या कह रहा था कि मुर्शिद कुली खां स्वतंत्र व्यवहार करना शुरू कर दिए थे और उस स्वतंत्र व्यवहार के अंतर्गत इन्होंने क्या किया था, राजधानी को ढाका से मुर्शिदाबाद लेके आए, मुर्शिदाबाद। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि मुर्शिदाबाद राजधानी किसने बनाया, तो मुर्शिद कुली खां ने मुर्शिदाबाद राजधानी बनाया। ये बात एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं, ये बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। चलिए पक्का आगे बढ़ते हैं। मुर्शिद कुली खां के मृत्यु के बाद, जैसा कि आप देख रहे हैं कि 1727 में मुर्शिद कुली खां की मृत्यु हो जाती है। शासक बनता है सुजाउद्दीन, कोई काम का नहीं है, ठीक है, आप भले ही टाइम पीरियड 27 से लेकर उनचालीस तक है। सरफराज खान, ये भी कोई काम का नहीं है, उनचालीस चालीस, ठीक है। अलवर्दी खां, ये थोड़ा काम का है शासक अलवर्दी खां, और जब दरअसल अलवर्दी खां सरफराज खां को मार करके और यहाँ पर शासक बन जाता है अलवर्दी खां। अलवर्दी खां बहुत सारे काम किए हैं बंगाल में, बंगाल को सुदृढ़ बनाने में इसका बड़ा योगदान रहा अलवर्दी खां का, मुर्शिद कुली खां का भी। अलवर्दी खां एक एक कोट है उसके बारे में किताबों में लिखा हुआ, जो अलवर्दी खां कहा करता था कि अंग्रेज अंग्रेज जो है ना वो मधुमक्खी है, मधुमक्खी। तो मधुमक्खी कहने का मतलब क्या है कि अगर उसको छेड़ोगे तो काट काट के खा जाएंगे और अगर नहीं छेड़ोगे तो वो शहद देते रहेंगे। हालांकि अलवर्दी खां का यहाँ कहने का मतलब ये था कि अंग्रेज एक ऐसा है कि अगर उसको हम छेड़ दिए, उसको नुकसान पहुंचाने या उसको हम कुछ उसके नियमों में दखल अंदाजी करना शुरू कर दिए तो आपको इतना नुकसान पहुंचाएंगे कि आपकी सत्ता बिखर जाएगी, और अगर आपको कुछ नहीं आप उसको किए तो आपको टैक्स देते रहेंगे, यानी कि शहद जो बोला ना देना, वो यही होता है कि आपको टैक्स देते रहेंगे, आपका व्यापार चलते रहेगा।
अलीवर्दी खां की इस स्टेटमेंट से हम 100% क्या बोलते हैं, एग्री नहीं करते हैं, क्योंकि अंग्रेज एक ऐसा प्राणी था, एक ऐसा प्राणी था जो आपको देखने में लग रहा था कि वो शहद दे रहा है, वो शहद नहीं, वो जहर दे रहा था, स्लो पॉइजन जिसको बोलते हैं, क्योंकि धीरे धीरे उसको पूरे भारत जीतना था। तुम जितना उसको तुम छेड़ो या ना छेड़ो कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो आपको जहर दे के मारने आया था, मार करके पूरे भारत पे कब्जा करके लूटपाट करके और वापस चला जाना था। यही उसका पूरा का पूरा नेचर था, यही उसकी प्रकृति थी। तो अलीवर्दी खां शायद पहचाने अंग्रेज को जरूर, लेकिन उनकी पहचान में कुछ गड़बड़ी हो गई और वो पहचान आपको आ, आ, हो गया होगा, क्योंकि चूंकि अंग्रेज आप चले गए हैं तो अंदाज़ा चल चल रहा है कि अंग्रेज का नेचर क्या था। अब मैं ऐसा थोड़ी कि मैं अलीवर्दी खां हूँ, चूँकि अंग्रेज चले गए हैं उनके बारे में पढ़ पढ़ के मैं जान गया हूँ कि कैसा नेचर का था, इसलिए मैं ये बात आपको बता रहा हूँ कि अगर ना भी छेड़ते ना उस समय, ना भी छेड़ते अंग्रेज को, तो भी अंग्रेज उतना ही करना था जितना उसको उसने किया। उससे एक पैसा कुछ कम नहीं करने वाला था, उससे एक पैसा कम शोषण की उसकी नीति नहीं होती। चलिए, अलीवर्दी खां के बाद राजा बनता है सिराजुद्दौला। बड़ा इंपॉर्टेंट राजा है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। किस लिए इंपॉर्टेंट है? एक साल के लिए तो राजा रहा, लेकिन एक साल में इसने बहुत सारे काम कर लिए। कैसा आपको बताते हैं, लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, हर चीज़ आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। मैं आपको कहानी सुनाता हूँ। कहानी कुछ इस तरीके से है कि जब सिराजुद्दौला राजा बना, ध्यान समझिएगा, जब सिराजुद्दौला राजा बना तो ये थोड़ा शॉर्ट टेम्पर था, यानी क्रोधित था, जल्दी क्रोधित हो जाता था, ये बात है। और यहाँ पे दो तीन बातें बड़ा निकल करके सामने आई जो कि मैं आपको बता दूं, जो अलीवर्दी खां का गुस्सा होने के लिए काफ़ी था अंग्रेजों से। वो दो तीन बातें क्या था, तो पहला बात तो ये था कि अंग्रेज आ, क्या बोलते हैं, मैं जरा इस सबको मिटाता हूँ, ठीक है। पहला गुस्सा होने का कारण था पहला कि अंग्रेज जो है ना फोर्ट यानी कि किलेबंदी कर रहे थे, किलाबंदी, किलाबंदी किसका, कलकत्ता का किलाबंदी कर रहे थे, जिसको फोर्ट विलियम कहा। अब मैंने आपको पहले बताया है कि कलकत्ते को फोर्ट विलियम कहा, सुतानुटी, गोविंदपुर और काला कालीकाता को मिलाकर के कलकत्ता एक शहर बनाया गया, उसको किलेबंदी करके उसका नाम फोर्ट विलियम रखा गया। तो ये किलेबंदी कर रहा था अंग्रेज, पहला पॉइंट यहाँ पर ये। इससे भी सिराजुद्दौला उससे नाराज था, उसने किलेबंदी करने के लिए मना किया था लेकिन अंग्रेज नहीं माना था। दूसरा पॉइंट है दस्तक का दुरुपयोग, दस्तक का दुरुपयोग, दस्तक का दुरुपयोग, दुरुपयोग। ये दस्तक का दुरुपयोग का मतलब क्या होता है वो जरा एक बार हम समझते हैं, और दस्तक क्या होता है वो समझते हैं। तो अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार करने के लिए दस्तक मिला हुआ था, मुगल सम्राट से मिल गया था और बंगाल के भी जो नवाब है उसको अप्रूव किए थे। वो दस्तक क्या था? फ्री ट्रेड था, यानी कि आप ट्रेड करेंगे और आपसे चुंगी और टैक्स नहीं लिया जाएगा या कम लिया जाएगा, मतलब मिनिमम लिया जाएगा, फ्री तो नहीं कह सकते हैं, मिनिमम लिया जाएगा। ये एक परम, आ, क्या बोलते हैं, परमिशन मिला था अंग्रेजों को, जिसको हिंदी में इतिहासकार दस्तक बोलते हैं, दस्तक। और दस्तक शब्द ही चला रहा है, एग्जाम में हो सकता है आपको दस्तक लिखे परमिशन के जगह पे, ठीक है। तो दस्तक का दुरुपयोग, अब कैसे दुरुपयोग करते थे? तो अंग्रेजों को तो मिल गया कि आप मिनिमम टैक्स पे करके व्यापार करेंगे, ये मिला अंग्रेजों को। अंग्रेज क्या करते थे, भारतीय व्यापारी को भी उसी दस्तक से सामान मंगवाते थे अपने नाम पे। तो भारतीय व्यापारी को भी मिनिमम टैक्स पे करना होता था क्योंकि वो तो अंग्रेज के नाम पे आ रहा है, और अंग्रेज बदले में भारतीय व्यापारी से पैसा लेते थे। अब इस पूरी कहानी को समझो तो कैसे, मान के चलो कि कोई व्यापार करने में भारतीय व्यापारी को सौ रुपया लगता है टैक्स के रूप में, ठीक है, और अंग्रेज, ये ये है इंडियन, ठीक है, और इंग्लिश, अंग्रेज को लगता है मान के चलो कम देना है तो पचास रुपया देना है, पचास रुपया देना है। अब क्या है कि अंग्रेज क्या करता था, भारतीयों के माल को मंगवा लेता था, भारतीयों के माल को मंगवा लेता था अपने नाम पर। तो अंग्रेज को देना कितना पड़ गया, पचास रुपया, भारतीय माल का पचास रुपया देना पड़ा, ठीक है। और अंग्रेज बदले में क्या करता था कि दस रुपया और दे देना, तुमको हम अपने नाम पे मंगवा लेते हैं। तो यानी भारतीय व्यापारी से अंग्रेज कितना पैसा ले लेता था, साठ रुपया न ले लो, मान के चलो सत्तर रुपया भी ले ले, अगर दस रुपया और मान लो तो सत्तर रुपया। तो अब ये बात समझो कि राजा को यहाँ पे भारतीय व्यापारी से सौ रुपया मिलना था, मिलता कितना है, सत्तर रुपया। क्यों? क्योंकि वो अंग्रेज के माध्यम से सामान मंगवाना शुरू किया। तो राजा को हमेशा तीस रुपया का नुकसान है। तीस रुपया का नुकसान मतलब तीस परसेंट के रेवेन्यू में नुकसान, और अगर तीस परसेंट के रेवेन्यू या इससे ज़्यादा के रेवेन्यू में नुकसान हो रहा है तो ये बहुत बड़ा नुकसान है। इसी को दस्तक का प्रयोग कर, दुरुपयोग कहते हैं। मतलब हमको जो अधिकार मिला उसका दुरुपयोग करके हम दूसरे को भी उससे व्यापार का आयात निर्यात करवा रहे हैं। समझ में आ गया ना? चलो, तीसरा पॉइंट था अंग्रेजों का जो मनमानेपन था। मनमानापन क्या था कि अंग्रेजों ने, सिराजुद्दौला ने एक, एक जो व्यापारी था उसको देश निकाला का सजा दिया था और अंग्रेज उसको अपने यहाँ शरण दे दिए थे, ठीक है। तो शरण देना ये भी एक बड़ा राजा के लिए अपमानजनक बात थी। तो पहले से ही राजा सिराजुद्दौला गुस्सा में था और अब ज़्यादा और अपमानजनक बातें हो गई। तो ये जो कारण था वो सिराजुद्दौला के गुस्सा होने का और अंग्रेजों के साथ लड़ाई का एक बड़ा इंपॉर्टेंट कारण था, बेसिक कारण इसको माना जाता है। तो अपने कॉपी में लिख लीजिएगा सिराजुद्दौला के गुस्सा होने का कारण या सिराजुद्दौला और अंग्रेज के बीच में लड़ाई का कारण में तीन बातें जरूर आप लिख लीजिएगा: किलेबंदी करना, दस्ता का दुरुपयोग करना और जो भी सिराजुद्दौला जिसको भी सजा देता था उसको अंग्रेज अपने यहाँ शरण देता था, उसको सुरक्षा देता था। ये बात ठीक है। चलो अब क्या हुआ, तो अब चूंकि सिराजुद्दौला तो भड़क गया है, तो वो क्या किया कि मुर्शिदाबाद से चला सैनिक लेकर के और पूरा कलकत्ता तक आते कासिम बाजार वगैरह को रौंद दिया, यानी कि सबको अपने कब्जे में कर लिया। देखो जब्त कर लिया, ठीक है, सबको जब्त कर लिया और कलकत्ता वगैरह को जब्त करके सबको जब्त वब्त कर लिया। जब्त किया, बहुत सारे अंग्रेज मारे गए, बहुत सारे अंग्रेज भाग गए। और भाग करके कहाँ शरण लिया, तो बंगाल से ही आगे वहाँ पे देखिए बंगाल की खाड़ी में फुल्टा द्वीप है, फुल्टा द्वीप। ये भी क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेते हैं कि अंग्रेज कहाँ शरण लिए थे, तो फुल्टा द्वीप पे शरण लिए थे, फुल्टा द्वीप पे, फुल्टा द्वीप पर शरण लिए थे, ठीक है। कहानी समझिएगा, शरण लिए। अब का, कासिम बाजार वगैरह को कब्जा किया, कलकत्ता वगैरह को कब्जा करके, और वहाँ पे फुल्टा द्वीप पे, फुल्टा द्वीप पे अंग्रेज भाग करके अपना जान बचाए। और यहाँ साउथ में हैदराबाद में रॉबर्ट क्लाइव मौजूद था हैदराबाद के लड़ाई के लिए, यानी कि वहाँ पर किलेबंदी करके रखा हुआ था उसने रॉबर्ट क्लाइव में। ये बात रॉबर्ट क्लाइव को पता चला। जब रॉबर्ट क्लाइव को ये बात पता चला कि इस तरीके से आ, आ, हमारे साथ हुआ है, तो वो मद्रास से यानी कि पूरा का पूरा सैनिक लेकर के आता है कहाँ, कलकत्ता। और कलकत्ता आता है और कलकत्ता आने के बाद वहाँ पे अलीनगर की एक संधि होती है और अलीनगर के संधि से रॉबर्ट क्लाइव जो है ना, सारा जो भी चीज़ें मतलब सिराजुद्दौला ने लिया था कासिम बाजार या कलकत्ता वगैरह, वो सब अंग्रेज़ों को सिराजुद्दौला को वापस करना पड़ता है, ठीक है। अब आप बोलिएगा इतना आसानी से कैसे होगा, तो ये इतना आसानी से नहीं हुआ, बस मैं आपको बताना चाहता हूँ, उसको समझिएगा और फिर मैं कहानी आगे सुनाऊंगा। तो अलीनगर की संधि हुई, ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है इसलिए मुझे बताना था। अलीनगर के संधि से ये सारा चीज़ें वापस लेनी पड़ी। अब इसके पीछे का पूरा कहानी क्या जो मैंने बताया कि एकदम से अलीनगर की संधि कैसे हो गई, तो एकदम से नहीं हुआ। दरअसल ये सारा कहानी जब चल रहा था कब्जा करने का, तो उस समय एक घटना हुई थी, ब्लैक होल की घटना। ये ब्लैक होल की घटना क्या है, तो कहते हैं कि एक छोटी सी कोठरी में, एक छोटी सी कोठरी में जून के महीने में, आप जानते हैं जून के महीने में कितनी गर्मी होती है, जून के महीने में एक छोटी सी कोठरी में बहुत सारे अंग्रेजों का, कहते हैं कि 200 या फिर जो भी संख्या होगा, ठीक है, छोटी सी कोठरी में बहुत सारे अंग्रेजों को, मान के चलो कि 200 या शायद 243 ऐसा करके कुछ है अंग्रेज, तो संख्या में अंग्रेजों को बंद कर दिया छोटी सी कोठरी में। 10 बाई 10 के कोठरी में अगर 100-150 को बंद करेगा, 50 को बंद करेगा, तो फिर क्या हाल होगा जानते हैं। और जून का महीना है, तो कहते हैं कि ये इसमें से सिर्फ एक ही अंग्रेज जिंदा बचा, एक ही अंग्रेज जिंदा बचा और सारे अंग्रेज मर गए। इसी को ब्लैक होल की घटना कहते हैं, ब्लैक होल की घटना कि एक छोटी सी कोठरी में अंग्रेजों को बंद कर दिया और अंग्रेज जो है ना उबल के मर गए। और ये बातें अंग्रेज़ों ने इतना फैलाया उस समय के अखबार से, हालांकि इतिहासकार कहते हैं कि ये बात गलत है, एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए मुझे यह कहानी सुनाना पड़ा है। एग्जाम का क्वेश्चन क्या बन जाता है कि ब्लैक होल की घटना किसके समय हुई, तो सिराजुद्दौला के समय में। कहाँ हुई? बंगाल में, कलकत्ते में हुई, ठीक है। तो ये ब्लैक होल की घटना, ठीक है। तो ब्लैक होल की घटना को इतिहासकार कहते हैं कि नहीं ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, लेकिन चूंकि अब मान के चलो अगर हुआ भी तो अंग्रेजों ने इसे इतना फैलाया, इतना बढ़ा चढ़ा के फैलाया, जैसे लगा कि कोई आसमान टूट गया हो उसके ऊपर में। और वहाँ पर इंग्लैंड तक ये बात फैलाया और इंग्लैंड से अप्रूवल भी ले लिया रॉबर्ट क्लाइव अपने एग्जीक्यूशन को आगे बढ़ाने का। और वो आगे बढ़ाना क्या था, पूरे बंगाल को अपने कब्जे में लेना, ये उसके दिमाग में चल रहा था। और ब्लैक होल की घटना ने, जो कि सच है या झूठ है इस पर बात नहीं कर सकते, लेकिन ब्लैक होल की घटना ने इसमें और तीव्रता ला दिया, क्योंकि ये आज ना कल तो बंगाल को कब्जा में करना ही था, वो तो ये सोच ही रहा था, लेकिन इसको और तीव्र कर दिया। और उसी समय रॉबर्ट क्लाइव बंगाल पहुंचता है और बंगाल में आकर के लोगों से, जो वहाँ पे उस समय अधिकारी सब सबको अपने षड्यंत्र का हिस्सा बना लेता है और षड्यंत्र के हिस्सा बनाने के बाद सिराजुद्दौला को प्लासी के युद्ध में लड़ाई में हराता है। तो अब षड्यंत्रों का क्या बाजार था वो देखते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ तक तो हमको लगता है समझ में आ गया। चलिए षड्यंत्रों के बाजार के बारे में बात करते हैं और षड्यंत्रों में कौन-कौन था वो जरा हम एक बार बताते हैं। षड्यंत्रों में कौन-कौन था। तो जब अब प्लासी का युद्ध हम बात कर रहे हैं सत्रह सौ सत्तावन और प्लासी के युद्ध तक हम आगे बढ़ रहे हैं, तो जब क्लाइव आया तो उसने सब मीर जाफर से मिला। मीर जाफर कौन था? तो मीर जाफर सिराजुद्दौला का सेनापति था। सेनापति, देखो यहाँ पे जो चीज़ लिखा हुआ है ना, मैं उससे ज़्यादा बातें समझा करके बताने की कोशिश इसलिए करता हूँ ताकि लिखी हुई चीज़ तो आपको नोट्स में भी मिल जाएगा, यानी कि पीडीएफ जो देंगे वो मिल जाएगा, लेकिन जो बात मैं बताता हूँ वो लिखा हुआ नहीं मिलेगा, तो उसको आप अपने कॉपी में लिखेंगे कि कौन क्या था, जो कहानी था उसको थोड़ा सुन करके उसके कुछ कीवर्ड्स को लिख लेना। इससे क्या होता है कि एग्जाम के question, previous year question solve करना, तो ये सारी चीज़ें आपको करना है। घसीटी बेगम, घसीटी बेगम कौन था? तो ये मौसी था। किसका? सिराजुद्दौला का मौसी था, मौसी, ठीक है। बताओ मौसी भी कैसी होती है। शौकत जंग, शौकत जंग कौन था? तो घसीटी बेगम का बेटा था। घसीटी बेगम का बेटा, किसका? घसीटी बेगम का बेटा था। जगत सेठ, जगत सेठ कौन था? तो बहुत बड़ा बैंकर था, बहुत बड़ा बैंकर, ठीक है। तो बैंकर था, साहूकार हम लिख सकते हैं, सबसे बड़ा साहूकार था, ये बात समझ लीजिए, सबसे बड़ा साहूकार था, <clears throat> ये बात आप समझ लीजिए, ठीक है, सॉरी, सबसे बड़ा साहूकार था जगत सेठ। चलो ठीक है। अमीन चंद, अमीन चंद बिचौलिया था, बिचौलिया, और और भी लोग इसमें शामिल थे, ठीक है। ये सारे के सारे साजिश में शामिल थे, किसके? सम्राट के, यानी कि सिराजुद्दौला के नवाब के खिलाफ में। सम्राट नहीं, नवाब शब्द बोल सकते हैं, नवाब के खिलाफ में, ठीक है। अब अंग्रेज जो है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि इन सबको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लोभ देता है। मीरजाफर को लोभ देता है कि तुमको नवाब बना देंगे। मीरजाफर का लोभ क्या होता है? नवाब बनने का लोभ होता है। उसी तरीके से हर किसी को कुछ ना कुछ लोभ दिया गया, हर किसी को, और उस लोभ में ये सारे के सारे उस षड्यंत्र में शामिल हो गए। और उसका परिणाम ये निकला कि जब प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ, ध्यान रखिएगा, तो उस समय आ, क्या बोलते हैं, सिराजुद्दौला हार जाता है। सिराजुद्दौला क्या होता है? हार जाता है, क्योंकि मीरजाफर बहुत बड़ा सैनिक लेकर के तटस्थ हो जाता है, यानी कि साइड हो जाता है। मीरजाफर उसमें लड़ाई में शामिल नहीं होता, उसका बहुत बड़ा सैनिक। अब देखो सैनिक क्या सेनापति को जानता है, तो मीर मदान और मोहन ये दो लोग ही थे जो बड़ी बहादुरी से लड़ते हैं, और इन दोनों के मरने के बाद जो सिराजुद्दौला है वो कमज़ोर होते चले जाते हैं। फिर क्या होता है कि सिराजुद्दौला अपने कुछ सैनिक के टुकड़ी लेकर के वहाँ से निकल जाते हैं, लेकिन रास्ते में मीरन, जो कि मीरजाफर का बेटा है, मीरजाफर का बेटा क्या नाम है? मीरन, जो कि मीरजाफर का बेटा है, वो सिराजुद्दौला को क्या करता है? मार देता है। मार देता है किसको? सिराजुद्दौला को, मीरन। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बना है कि सिराजुद्दौला को किसने मारा, तो मीरन ने मारा, जो कि मीरजाफर का बेटा है, ठीक है, मीरन। चलिए ठीक है, सिराजुद्दौला के यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। सिराजुद्दौला की जब मृत्यु हो जाती है, ध्यान रखिएगा, तो अब नवाब जैसा कि कहा गया था कौन बनेगा, तो नवाब बनेगा मीरजाफर, तो मीरजाफर को नवाब बना दिया जाता है। तो अब यहाँ पे पॉइंट है कि नवाब कौन था? सिराजुद्दौला। प्लासी का युद्ध होता है, ध्यान देखिए, अलीनगर की संधि होती है, उसके बाद प्लासी का युद्ध होता है, प्लासी के युद्ध में हार होता है, षड्यंत्रों के, के हिसाब से प्लासी का युद्ध होता है, हार होता है, और फिर राजा कौन बनता है? मीरजाफर। मीरजाफर राजा बनते ही अंग्रेजों को खुश करने की कोशिश करता है, लेकिन अंग्रेज तो एक ऐसा शेर था जिसको खून का आदत लग गया था, तो वो कैसे खुश हो सकता था, कैसे खुश हो सकता है, ठीक है। हालांकि खुश करने के लिए बंगाल, बिहार और उड़ीसा का दीवानी अंग्रेजों को दिया गया, बंगाल, बिहार और उड़ीसा का दीवानी, लेकिन वो खुश कैसे रह सकता है, ये बात भी आप जानते हैं, वो खुश नहीं रह सकता है। तो खुश नहीं रहने के लिए अंग्रेज, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, <clears throat> खुश नहीं रहने के लिए मीरजाफर को हटा देता है, क्योंकि देखो मीरजाफर से वो और ज़्यादा मांग करता है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हमेशा मांग करते रहता है, मीरजाफर इस मांग को पूरा नहीं कर पाता है। तो मीरजाफर का दामाद होता है मीर कासिम, उसको नवाब बना दिया जाता है बंगाल का, मीर कासिम। चलिए, तो यहाँ पे देखिए नवाब किस तरह बदल रहा है, सिराजुद्दौला, मीर जाफर, मीर कासिम, और उससे पहले भी हमने देखा नवाबों को। मीर कासिम का क्या कहानी है वो बताएं तो मीर कासिम बड़ा बुद्धिमान था, बहुत बुद्धिमान था, और ये समझता था कि अगर हम अंग्रेजों के चक्कर में रहें तो सब बर्बाद, सब खराब हो जाएगा। तो इसने क्या किया, सबसे पहले अपनी राजधानी बदला और मुर्शिदाबाद से राजधानी कहाँ लेके आया, यहाँ पे देखो राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर लेके आया। मुंगेर जो बिहार का आज एक जिला है मुंगेर, तो मुर्शिदाबाद से मुंगेर राजधानी लेके आया और मुंगेर में इसने आयुध फैक्ट्री लगाई, यानी कि हथियार वगैरह गोले बारूद बनाने का फैक्ट्री लगाया। अंग्रेज कहीं ना कहीं इसके मन में था कि आज ना कल तो अंग्रेज से हमको लड़ना ही है, और ये बातें तय था कि अंग्रेज से उसको लड़ना ही पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा ही, ये बात भी तय है। किस लिए? क्योंकि अंग्रेज उसको छोड़ेगा नहीं कि किस तरीके से राजधानी परिवर्तन कर रहा है, अपना मन का काम कर रहा है, तो ये सारे कहानियों से ठीक है। चलिए, तो मुंगेर में इसने आयुध फैक्ट्री लगवाया। और यहाँ पे और भी बात मैं बता दूँ थोड़ा सा इसके बारे में, किसके बारे में हमें बताना है, मीर कासिम के बारे में। मीर कासिम के बारे में एक दूसरा बात, मीर कासिम ने क्या किया, पहला राजधानी, ये मीर कासिम का काम बता रहा है, राजधानी परिवर्तन, ठीक है। दूसरा काम क्या किया मीर कासिम ने, वो देखो, दूसरा काम किया मीर कासिम ने कि दस्तक को, दस्तक को सबके लिए फ्री कर दिया, यानी कि दस्तक सबके लिए, सबके लिए फ्री, सबके लिए मुक्त कर दिया, ठीक है, दस्तक से। तो ये बात भी हो गया यहाँ पे। तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या किया, इसने फैक्ट्री लगवाई। कौन सी फैक्ट्री? आयुध कारखाना, जिसको बोलते हैं ना कि बम बारूद या हथियार का कारखाना, तो हथियार लिख सकते हैं, हथियार का कारखाना। ये सारा काम जो है ना कहीं ना कहीं अंग्रेजों के कान खड़ा करने के लिए काफ़ी था। अब अंग्रेज एकदम पगलाया जा रहा है कि भैया ये क्या कर दिया, ये तो बड़ा मतलब हद कर दिया, ये तो अब इसका कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मीर कासिम को भी समझ में आ गया कि अंग्रेज हमको छोड़ेगा नहीं, उसको भी समझ में आ गया। तो मीर कासिम ने क्या किया कि मुंगेर को छोड़ करके पटना आया। पटना में बहुत सारे अंग्रेज अधिकारियों को उसने मारा, वहाँ पे छोटी सी झड़प हुई, बहुत सारे अंग्रेजों को उसने मारा, ये भी बात है। सर पहले मुंगेर में झड़प हुई, मुंगेर से फिर पटना आया, पटना में बहुत सारे अंग्रेजों को मारा, आ, किसने? मीर कासिम ने। और अंततः कहाँ पहुँच गया? अवध, यानी कि हम चलते हैं अब अवध की तरफ, अवध पहुँच गया, ठीक है। अब ये जो आगे बढ़ रहे हैं ना हम, प्लासी से बक्सर की तरफ बढ़ रहे हैं, पूरी कहानी प्लासी से बक्सर की तरफ शिफ्ट हो रही है, ध्यान से समझिएगा। तो अवध की तरफ बढ़ गया कौन? मीर कासिम। और अवध में पहले से बैठा हुआ था मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय। तो मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय पहले से बैठा हुआ था, और शाह आलम द्वितीय कहीं ना कहीं ये बात हो रही है सत्रह सौ चौंसठ का। तो शाह आलम द्वितीय कहीं ना कहीं इससे पहले आ, क्या बोलते हैं मराठाओं का पेंशन खोर था, अब अंग्रेजों के लगभग पेंशन खोर या उसके रहमो करम पे रहना, मतलब इस समय तक जो अंग्रेजों मुगल बादशाह है वो पेंशन खोर बन के रह गया, ठीक है, पेंशन लेंगे और हमारा कोई काम नहीं है। और अवध के नवाब है सुजाउद्दौला, यहाँ पे सिराजुद्दौला नहीं सुजाउद्दौला, नाम समझिएगा, सुजा हुआ है, फूला हुआ, सुजा हुआ, सुजाउद्दौला है, ठीक है। और तीसरा पहुंचता है मीर कासिम। अब मीर कासिम को हम नवाब तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि वो मुंगेर और मुर्शिदाबाद की गद्दी छोड़ करके अवध तक आया है। तो नवाब कौन, वहां पे नवाब कौन बना, मतलब बंगाल में जहां मीर कासिम छोड़ के आया, तो बंगाल में नवाब बना फिर से मीर जाफर, यानी कि फिर से मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया। तो बंगाल के अब नवाब का काम वहां पे रोक देते हैं। अब तो मीर कासिम तक बात करेंगे, बक्सर तक। तो अब यहाँ पे तीन लोग इकट्ठा होते हैं अवध में जो पहले से थे। एक तो अवध के नवाब शुजाउद्दौला जो सुजा हुआ है, एक मुगल एम्परर शाह आलम द्वितीय यानी कि मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, सब लिखा हुआ है हिंदी इंग्लिश सब में, शाह आलम द्वितीय जो किसी काम का नहीं है, पेंशन खोर है। और एक है महत्वाकांक्षी मीर कासिम जो कि अंग्रेजों से विद्रोह करके यहाँ पे आया है। ये तीनों का पूरा का पूरा एक संगठन बनता है और तीनों एक साथ मिलकर के किससे लड़ते हैं, अंग्रेज से। और अंग्रेज के आर्मी का हेड है हेक्टर मुनरो। कौन है? हेक्टर मुनरो। और ये लड़ाई कोई षड्यंत्र की लड़ाई नहीं थी और ये लड़ाई किसी षड्यंत्र के कारण नहीं लड़ा गया था। दरअसल दरअसल ये लड़ाई पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से अगर हम बात करें तो ये लड़ाई था बहादुरी की लड़ाई, अपनी सेनापतित्व दिखाने की लड़ाई। तो मुनरो क्या होता है यहाँ पे जीत जाता है, ठीक है, मुनरो जीत जाता है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। और एक ट्रीटी होती है यानी कि एक संधि होती है, इलाहाबाद की संधि, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है इलाहाबाद की संधि। तो इलाहाबाद की संधि होती है और इस इलाहाबाद की संधि में हम क्या देखते हैं वो देखिए। अच्छा, इलाहाबाद की संधि दो होती है, ऐसा एक नहीं होती है, दो होती है अलग अलग लोगों से। एक होता है शाह आलम द्वितीय से, और शाह आलम द्वितीय कौन है, मुगल सम्राट है। और एक होती है शुजाउद्दौला से, वो कौन है, ये अवध का नवाब है। इस दोनों से इलाहाबाद की संधि होती है, ये एक पॉइंट है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आया, जो एग्जाम का क्वेश्चन बहुत बार बनाया है, कि बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत हो जाती है। द्वैध शासन का मतलब यह है कि अब चूंकि बक्सर की लड़ाई अंग्रेज जीत चुका है, बक्सर की लड़ाई अंग्रेज जीत चुका है, तो बक्सर की लड़ाई जीतने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि पूरा का पूरा बंगाल अंग्रेजों के कब्जों में आ जाता है और यहाँ पे अंग्रेज अपने तरीके से शासन चलाना शुरू कर देता है। और वो शासन कैसा होता है, तो शासन होता है डुअल। डुअल का मतलब होता है कि कंपनी के पास दीवानी राइट होता है, यानी कि कर वगैरह टैक्स वगैरह वसूलने का, और नवाब के पास एडमिनिस्ट्रेटिव राइट होता है, यानी कि प्रशासन का अधिकार होता है। दो लोग शासन करना शुरू होते हैं, कर कौन वसूलेगा, कंपनी, व्यवस्था कौन देखेगा, नवाब। और बिना कर के नवाब व्यवस्था कैसे देखेगा, तो नवाब एक तरीके का कठपुतली मात्र ही होता है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर जो हम लोगों ने बात किया वो था आपका बंगाल का। तो हमने क्या देखा कि किस तरीके से बंगाल को विजय मिलता है, किस तरीके से बंगाल पे अंग्रेजों का विजय होता है, ये बात हम लोगों ने देखा यहाँ पे। चलिए, तो यह हिंदी में है, जो भी पॉइंट है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक है ना। चलिए ये हो गया। अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा दूसरे में, और वो है हमारा Mysore. जरा Mysore के बारे में बात करते हैं कि Mysore के बारे में क्या है। तो देखो यह है Mysore आपका, है ना, Mysore. Mysore के साथ क्या कहानी है, तो देखो Mysore पे हैदर अली यहाँ का सर्वे सर्वा था। हैदर अली एक, एक बड़ा बहादुर था, एक सैनिक के रूप में आ, से लेकर के और नवाब बनने तक की पूरी कहानी हैदर अली का है। तो हैदर अली यहाँ सर्वे सर्वा था और इसने हैदर अली का जो टाइम पीरियड है इकसठ से बेरासी, राजा का, राजा होने का बीस साल तक। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसने डिंडीगुल में, डिंडीगुल में आ, क्या बनाया था, आयुध बनाया था। किसके सहायता से, फ्रेंच के सहायता से आयुध कारखाना, आयुध कारखाना बनाया था फ्रेंच के सहायता से। इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, किसके बारे में, Mysore के बारे में। समझ में आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखो जब अंग्रेज एक्सपेंशन में आते हैं ना, तो उसके एक्सपेंशन में एक बात ध्यान रखिएगा कि दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट राज्य होता है जो अंग्रेजों को आगे बढ़ने में रोक सकता है या जहाँ पे अंग्रेज सब शासन सत्ता स्थापित करना चाहते थे, वो होता है Mysore. वो किसी भी हाल में Mysore को अपने साम्राज्य का हिस्सा बनाना ही चाहता है अंग्रेज, किसी भी हाल में। और Mysore को अपने साम्राज्य का हिस्सा बनाने के लिए वो जाकर के Mysore से उलझ जाता है साउथ में। और यहाँ पे हैदर अली जैसा बहादुर योद्धा है जो कि अंग्रेज़ों को हराता है, कई बारी अंग्रेज़ों को हराता है हैदर अली, ये बात भी सही है, ठीक है ना। तो Mysore आता है अंग्रेज और देखते हैं कि Mysore में क्या-क्या कहानी होती है। तो जो पहला एंग्लो Mysore वार है, पहला एंग्लो Mysore वार वो होता है सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ उनहत्तर, सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी नाइन, हिंदी में लिखा हुआ मिल जाएगा। और यहाँ पे हैदर अली अंग्रेजों को हरा देता है और जो लड़ाई समाप्त होती है वो मद्रास की संधि से लड़ाई समाप्त होती है। यानी कि अब अंग्रेजों का पूरा ध्यान Mysore के तरफ है। तो जब अगर Mysore के तरफ, अच्छा हैदर अली बड़ा चालाक है इसमें, बड़ा चालाक क्या है कि अंग्रेज जो है ना हैदराबाद के निजाम, देखो यहाँ पे तीन लोग हैं बड़ा इंपॉर्टेंट, निजाम, मराठा निजाम, मराठा, Mysore, ठीक है, और अंग्रेज, अंग्रेज। ये समझ में आ रहा है चार लोग। अब यहाँ पे देखो किस तरीके से कहानी चलती है वो देखो। लड़ाई किसके बीच में है? Mysore और अंग्रेज के बीच में लड़ाई है। अंग्रेज क्या देखेगा? अंग्रेज देखेगा कि हम निजाम और मराठा को अपने में मिला ले ताकि Mysore को हम हरा दे, इस दिमाग से ये लड़ाई करेगा। हैदर अली ने क्या किया, बड़े दिमाग लगा करके निजाम को अलग कर दिया और मराठा को अलग कर दिया, और लड़ाई सीधे सीधे अंग्रेज और Mysore के बीच में हुआ और अंग्रेज यहाँ लड़ाई हार गया और मद्रास की संधि से लड़ाई समाप्त हुआ। दूसरे में यानी कि सेकेंड जो होता है जिसमें फिर से अंग्रेज वही चाल चलने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार हैदर अली थोड़ा सा चूक गया क्योंकि यहाँ पे अंग्रेज जो है ना इनकी सहायता लेने में सफल हो गया। ठीक है, यहाँ पे इनकी सहायता लेने में अंग्रेज सफल हो गया, यानी निजाम और मराठा की। और वहाँ पे हैदर अली पोर्टोनोवो के स्थान पे, और ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, कई बार पूछा है क्वेश्चन, पोर्टोनोवो के स्थान पे सर आयरकूट से हार जाता है और मृत्यु हो जाती है हैदर अली की एटीन टू एटी टू में, यानी कि सत्रह सौ बिरासी में। सत्रह सौ बिरासी में, यहाँ पे मैंने सत्रह सौ बिरासी जरूर लिखा होगा कहीं ना कहीं, ठीक है, नहीं लिखा तो कोई बात नहीं। सत्रह सौ बिरासी में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है इस पोर्टोनोवो के लड़ाई में। और पोर्टोनोवो की लड़ाई एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा है कि हैदर अली को किस लड़ाई में हैदर अली की मृत्यु होती है, तो पोर्टोनोवो की लड़ाई में सर आयरकूट से लड़ते हुए, आयरकूट उसका नाम है, मैं सर्वर नहीं लगाता हूँ, ठीक है। चलिए आगे। लेकिन ये लड़ाई यहाँ समाप्त नहीं होती है। हैदर अली के बाद उसका बेटा टीपू सुल्तान इस लड़ाई को आगे बढ़ाता है और लड़ाई लगातार चलते रहता है। और फिर ये लड़ाई समाप्त होती है मैंगलोर के संधि से ये लड़ाई समाप्त होती है। और इस समय वॉरेन हेस्टिंग्स गवर्नर है, इस समय वॉरेन हेस्टिंग्स गवर्नर जनरल है। और एक बात याद रखिएगा कि इस लड़ाई में किसी की हार और किसी की जीत नहीं होती है। सेकेंड एंग्लो Mysore वार की बात करें, इसमें किसी की भी हार और किसी की भी जीत नहीं होती है। टीपू सुल्तान का यहाँ एंट्री है, ये बात याद रखिएगा, क्योंकि हैदर अली की यहाँ मृत्यु हो गई है। अच्छा, क्या इससे पहले टीपू सुल्तान घर पे बैठा था? नहीं, लड़ाई तो वो लड़ ही रहा था, लेकिन अब टीपू सुल्तान के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है राजा के रूप में यहाँ पे एंट्री है, क्योंकि हैदर अली अब राजा नहीं है, उसकी मृत्यु हो चुकी है। ये बात ध्यान रखिएगा। तो पहले लड़ाई में हैदर अली जीतता है और मद्रास के संधि से लड़ाई समाप्त होता है। दूसरे लड़ाई में हैदर अली जो है ना पोर्टोनोवो की लड़ाई में हार जाता है आयरकुट से, और यहाँ पे टीपू सुल्तान लड़ाई संभालता है। संधि तो हो जाती है मैंगलोर की संधि, लेकिन आ, कोई बराबरी की एक युद्ध थी। तीसरे युद्ध जो होता है ना थर्ड 1790 से बिरानवे में, जो कि थर्ड वॉर होता है एंग्लो Mysore का, उसमें ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम से ये लड़ाई समाप्त होती है। टीपू सुल्तान की इसमें हार होती है। कॉर्नवालिस अब तक गवर्नर जनरल के रूप में आ गया है कॉर्नवालिस, और टीपू के आधा साम्राज्य, आधा साम्राज्य जो है ना, आधा साम्राज्य किसको पास चला जाता है? अंग्रेजों के पास चला जाता है आधा साम्राज्य। और यहाँ पे कॉर्नवालिस की तरफ से निजाम भी लड़ते हैं और मराठा भी, यानी कि टीपू को हराने के लिए ये दोनों होते हैं, ठीक है, ये बात याद रखिएगा।
कॉर्नवालिस ने एक स्टेटमेंट भी दिया था जब टीपू सुल्तान हारा था और उससे आधा साम्राज्य ले लिया था कॉर्नवालिस ने, तो उसने एक स्टेटमेंट दिया था कि मैंने अपने दुश्मन को पंगु भी बना दिया और अपने साथियों को कुछ दिया भी नहीं। मतलब कि वो आधा, मतलब ट्रीटी ये था या एग्रीमेंट ये था निज़ाम के साथ या फिर मराठा के साथ कि जब हम अगर युद्ध जीत जाएंगे तो टीपू के कुछ क्षेत्र आपको हम दे देंगे और लड़ाई का हर्जाना देंगे। जबकि जब लड़ाई का समाप्त हो जाती है, एग्रीमेंट हो जाता है, तो निजाम और मराठा को ये लोग कुछ नहीं देते हैं, ये लोग कुछ नहीं देते हैं, ये बात भी आप समझ लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो तीसरे लड़ाई में टीपू सुल्तान कमजोर हो जाता है और यहाँ पर चौथे लड़ाई और तीसरे लड़ाई और चौथे लड़ाई के बीच में आप देख रहे हैं बिरानवे से लेकर निन्यानवे, पाँच छः सौ, पाँच छः साल का एक समय मिलता है और इस पाँच छः साल में टीपू सुल्तान खुद को तैयार करता है, यानी कि नए तरीके से फ्रांसीसियों से मदद मांगता है, उस समय ईरान के से मदद मांगता है। टीपू सुल्तान चूँकि उस समय बड़ा विद्वान किस्म का लोग था, लेकिन हैदर अली की तरह चालबाज नहीं था। विद्वान होना और चालबाज होने में अंतर होता है, ठीक है, इस बात को आप समझ लीजिएगा। तो यहाँ पे टीपू सुल्तान मदद जरूर मांगता है फ्रांस से या ईरान से, उस समय के जो आसपास के शासक होते हैं, लेकिन वो मदद पहुंचने में लेट हो जाती है और तब तक सत्रह सौ निन्यानवे में अंग्रेज टीपू सुल्तान पे आक्रमण कर देता है और यहाँ पे टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। Mysore पूरा का पूरा किसके पास हो जाता है? अंग्रेजों के पास। तो Mysore का जो पूरी कहानी है कुछ इस तरीके का है। पहला, हैदराबाद हैदर अली जीतता है, दूसरा हैदर अली की मृत्यु हो जाती है, तीसरा टीपू सुल्तान आधा साम्राज्य देता है और चौथा टीपू सुल्तान पूरे तरीके से Mysore को खो देता है, उसकी मृत्यु भी हो जाती है श्रीरंगपट्टनम के किले पे लड़ते हुए। जो श्रीरंगपट्टनम Mysore की क्या थी? राजधानी थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा Mysore की राजधानी तो कहाँ थी? श्रीरंगपट्टनम थी। अब जरा ये तो हो गया एक लड़ाई का पूरा का पूरा कहानी। अब थोड़ा सा हम यहाँ पे बात करते हैं टीपू सुल्तान के बारे में। टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान दरअसल टीपू सुल्तान को उस समय का सबसे प्रभावशाली राजा माना जाता था। और क्यों? क्योंकि देखो टीपू सुल्तान के बारे में कुछ कुछ बातें बताते हैं। ये रोज अखबार पढ़ता था, अलग अलग भाषाओं का अखबार इसके पास आता था। ये फ्रांसीसी क्रांति से बहुत ज़्यादा प्रभावित था और जैकोबिन क्लब का जैकोबिन क्लब का सदस्य भी बना था, जैकोबिन क्लब का सदस्य भी बना था टीपू सुल्तान, ठीक है, याद रखिएगा। इसने नए जो आजकल चलता है ना कि कॉन्सुलेट स्थापित करना और क्या बोलते हैं उसको, राजदूत वगैरह भेजना, तो उसने एम्बेसीज एम्बेसीज बहुत सारा बहुत जगह पे एम्बेसीज का स्थापना किया था बहुत सारे जगह पे, ठीक है। इसने आ, क्या बोलते हैं, ये एक पॉइंट हो गया, अलग अलग देशों का अलग अलग क्षेत्रों का अखबार भी पढ़ता था। ये आ, दान वगैरह भी देता था। सरस्वती मंदिर को दान भी दिया था, सरस्वती मंदिर में दान भी दिया था, दान सरस्वती मंदिर में दान दिया था, जो इसके सेकुलर होने का प्रमाण है, ठीक है। और टीपू सुल्तान का पिता थे हैदर अली। मैं इनके बारे में बता दूं कि हैदर अली कहा करते थे। अच्छा, यहाँ पे इतिहासकारों के बीच में थोड़ा सा द्वंद्व है, कुछ इतिहासकार टीपू सुल्तान के बारे में ये बात बोलते हैं, कुछ इतिहासकार हैदर अली के बारे में बात करते हैं। तो हैदर अली के बारे में ये कहा जाता है कि वो कहते थे कि सौ दिन चूहों की तरह जीने से अच्छा है एक दिन शेर की तरह जीना जाए। तो ये शेर की तरह जीने की बात करते थे हैदर अली, शेर की तरह। और टीपू सुल्तान के बारे में ध्यान रखिएगा, अखबार, जैकोबिन क्लब, एम्बेसीज की स्थापना, सरस्वती मंदिर का दान दिया था, ये सब टीपू सुल्तान के कुछ विशेष खासियत है। जैकोबिन क्लब का मतलब होता है फ्रांसीसी क्रांति से बहुत ज़्यादा ये प्रभावित थे और चाहते थे कि फ्रांस में जो क्रांति है वो सफल हो जाए। तो वो कहीं ना कहीं फ्रांस की क्रांति की सफलता का मतलब है कि एक भाईचारा और समानता की विचारधारा टीपू सुल्तान के मन में था, तभी वो फ्रांसीसी क्रांति को सपोर्ट किए, क्योंकि फ्रांसीसी क्रांति का बेस ही था फ्रेटर्निटी एंड इक्वालिटी, जो हमारे संविधान में भी, संविधान के प्रस्तावना में फ्रेटर्निटी शब्द दिख जाता है, ठीक है। तो ये बात भी टीपू सुल्तान के बारे में ध्यान में रखिएगा, टीपू सुल्तान, ठीक है। इसे Mysore का शेर कहा जाता है, हालांकि मैंने कहा कि इस पर द्वंद्व है कि हैदर अली को कहा गया कि टीपू सुल्तान को, लेकिन Mysore का शेर कहा गया है, ठीक है ना। चलिए, तो ये टीपू सुल्तान के बारे में मेरा छोटा सा पॉइंट था जिसको आप ध्यान में रखेंगे। चलिए, ब्रिटिश एक्सपेंस में ब्रिटिशों के जो एक्सपेंशन था उसमें अब हम लोग चलते हैं आगे, सिखों के बारे में बात करते हैं किस तरीके से सिख साम्राज्य पे ब्रिटिश का एक्सपेंशन हुआ। तो जब सिखों की बात करेंगे तो सिख के जो गुरु थे उनके बारे में भी बात करना लाजमी होता है। तो सबसे पहले सिखों के गुरुओं के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, उनसे जो एग्जाम का पॉइंट निकलेगा उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट हम लोग यहाँ पे देखते हैं, <clears throat> ध्यान दीजिएगा सिख के गुरु के बारे में। सबसे पहले गुरु है गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह है, सॉरी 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 गुरु नानक देव है सबसे पहले गुरु जो सिखों के हैं, और ये सिख धर्म के संस्थापक भी है। इनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था, स्थान तलवंडी ननकाना साहिब है, और लंगर सिस्टम को इन्होंने स्टार्ट किया था। किन्होंने? गुरु नानक देव ने। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, गुरु नानक देव, ठीक है, सिख धर्म के प्रवर्तक माने जाते हैं, सिख धर्म के संस्थापक माने जाते हैं गुरु नानक देव। उसके बाद दूसरे सिख गुरु होते हैं गुरु अंगद। गुरु अंगद होते हैं, इन्होंने लंगर को अस्थाई बना दिया। तो ये कहीं कहीं क्वेश्चन इनसे ही लंगर का पूछ लेते हैं, तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि लंगर शुरू तो गुरु नानक देव ने किया था, लेकिन गुरु अंगद ने लंगर को क्या किया था, अस्थाई बना दिया था, लंगर व्यवस्था को अस्थाई बना दिया था। और गुरु अंगद से जो एग्जाम के क्वेश्चन पूछते हैं वो गुरुमुखी लिपि के बारे में पूछते हैं कि गुरुमुखी लिपि किसने शुरुआत किया था, तो गुरु अंगद ने शुरू किया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर ध्यान में रखिएगा, गुरु अंगद जी के बारे में, गुरु नानक देव जी के बारे में बताया मैंने, फाउंडर ऑफ सिखिज्म। चलिए आगे, उसके बाद है गुरु अमरदास और गुरु रामदास जी।
तीसरे गुरु गुरु अमरदास जी और चौथे गुरु गुरु रामदास जी हैं। गुरु रामदास जी के बारे में है कि जो सिख विवाह का एक परंपरा है लवन, उसको इन्होंने प्रचलित करवाया। और गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना किया। गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना किया और गुरु परंपरा को अनुवांशिक बना दिया यहीं से। ये तीनों क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, खास करके दो क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। दरअसल ये अकबर के समकालीन थे और इनकी वाइफ को बीबी भानी उनका नाम है, अकबर ने 500 बीघा जमीन दिया था जिस पे अमृतसर नाम की शहर का स्थापना किया गया है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अमृतसर की शहर की स्थापना और गुरु परंपरा को अनुवांशिक बनाना ये गुरु रामदास जी के समय में हुआ है। गुरु अंगद जी के समय में गुरु मुखी लिपि की बात कर रहे हैं और गुरु नानक जी सिख धर्म के संस्थापक रूप में जाने जाते हैं। आगे हम लोग बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, आगे जब हम लोग बात करते हैं तो देखिएगा गुरु अर्जुन देव बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इन्होंने आदि ग्रंथ की निर्माण किया था, ये एक पॉइंट है। और हरमिंदर साहिब जिसे हम कहते हैं स्वर्ण मंदिर, स्वर्ण मंदिर का नाम हरमिंदर साहिब है, स्वर्ण मंदिर कहते हैं, तो स्वर्ण मंदिर का निर्माण करवाया था। और इनको जहांगीर ने इनको डेथ यानी कि इनको मृत्यु जहांगीर के द्वारा हुआ था, जहांगीर ने इसे मार दिया था और खुद को सच्चा बादशाह कहते हैं। ये चारों क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बताऊं, ध्यान रखिएगा, वीवीआई है। हालांकि हमने आपको गुरु अर्जुन देव के बारे में बताया था जहांगीर के समय में, ठीक है, तो मैं कुछ और बात बता दूं कि ये सिखों के पांचवें गुरु है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि सिख धर्म के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव हैं। यही क्वेश्चन है कि कौन थे, तो गुरु अर्जुन देव। उसके बाद आदि ग्रंथ की रचना किसने की, तो गुरु अर्जुन देव ने, या कंपाइलेशन जिसको बोलते हैं, गुरु अर्जुन देव ने। उसके बाद स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव, सच्चा पातशाह गुरु अर्जुन देव, हरमिंदर साहिब और जहांगीर द्वारा इनकी मृत्यु। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद गुरु हरगोविंद, इन्होंने अकाल तख्त की स्थापना किया, ये गुरु छठे गुरु हैं, गुरु हरगोविंद अकाल तख्त की स्थापना किया, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद गुरु हर राय सातवें गुरु है, गुरु हरकिशन आठवें गुरु है और गुरु तेग बहादुर जी नौवें गुरु है, जिसको औरंगजेब ने मरवा दिया था। ये भी बात हमने आपको औरंगजेब के समय बताया है, ये बात बताया हुआ है, सिर्फ आपको मैं बता रहा हूँ और एक जगह कंपाइल कर दिया ताकि आपके एग्जाम के क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो जाए। तो गुरु अर्जुन देव से लेकर के और नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी तक की बात कर लिए। अब हम बात करते हैं दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी का। जब गुरु गोविंद सिंह जी की बात हम लोग करते हैं तो उनका जन्म पटना में हुआ था। वहाँ पर आप जानते हैं कि अभी भी पटना साहिब के नाम से जो पूरा चल रहा है इन्हीं के नाम पे। मृत्यु इनकी नांदेड़ में हुआ था और इन्होंने खालसा की स्थापना किया था, ये बात भी एग्जाम का क्वेश्चन है। और गुरु ग्रंथ साहिब का भी, और गुरु का कमान श्री गुरु गुरु ग्रंथ साहिब को सौंप दिया। तो उन्होंने आदि ग्रंथ का और इन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब का। और दसवें गुरु के बाद अब गुरु का परंपरा समाप्त हो गया। अब गुरु किसको मान लिया गया, तो गुरु ग्रंथ साहिब को ही गुरु मान लिया। और इन्हीं के सुझाए रास्ते पे इस किताबों में जो कंपाइल किया गया उसी रास्ते पे अब आगे सिख धर्म का पूरा का पूरा कहानी चलने लगा। तो दसवें गुरु और अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, याद रखिएगा इस बात को। बाबा फरीद एक सूफी संत थे, उनकी कुछ उपदेश आदि ग्रंथ में है, आ, क्या बोलते हैं, जिनकी कंपाइलेशन किसने किया था, पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव ने। बाबा फरीद, ये क्वेश्चन एग्जाम का आया, बाबा फरीद के कुछ जो आ, क्या बोलते हैं उपदेश है वो आदि ग्रंथ में समाहित है। मेरी बात को अच्छे तरीके से लिखिएगा, मुझे एकदम से याद आया है, मैं आपको बता दिया हूँ, अपने कॉपी में लिख लेना बाबा फरीद के बारे में, ठीक है ना। चलिए, तो ये हो गया गुरु के दस परंपरा की बात हम लोगों ने कर लिया। अब आगे हम लोग बात करते हैं सिखों के एक महान साम्राज्य निर्माता जिसका नाम था रंजीत सिंह। सिख के सबसे महान साम्राज्य निर्माता थे और कहा जाता है कि रंजीत सिंह की सैनिक या रंजीत सिंह की ताकत उस समय एशिया में दूसरे सबसे बड़ी ताकत थी। तो एशिया का प्रथम ताकत कौन था? तो उस समय अंग्रेज था, और दूसरी सबसे बड़ी ताकत कौन थी? महाराजा रंजीत सिंह की थी। और इसके बावजूद भी अंग्रेजों को एक्सपेंशन करने में महाराजा रंजीत सिंह रोकने का प्रयास नहीं किए। इवन दोनों ने ट्रीटी कर लिया, अंग्रेजों ने और महाराजा रंजीत सिंह ने, कि हम चेनाब या झेलम के उस पार नहीं आएंगे और आप भी उधर नहीं देखेंगे, ऐसा करके। चलिए देखते हैं महाराजा रंजीत सिंह के बाद founder of Sikh rule in Punjab, capital इनका लाहौर है। महाराजा रंजीत सिंह और महाराजा रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच में एक पूरा का पूरा ट्रीटी हुआ था जिसमें कहा गया था कि महाराजा रंजीत सिंह अपने साम्राज्य का विस्तार आ, मतलब क्या बोलते हैं, झेलम नदी या चेनाब नदी के उस पार नहीं करेंगे और अंग्रेज भी उस तरफ नहीं देखेंगे। चलिए ठीक है, ये एक ट्रीटी चल रही थी, लेकिन ये बहुत दिनों तक चली नहीं। जैसा कि आप जानते हैं महाराजा रंजीत सिंह के बाद खड़क सिंह, नौनिहाल सिंह, शेर सिंह, ये कुछ राजा बने। महाराजा रंजीत सिंह के बाद कोई किसी काम का नहीं है, ठीक है, कोई किसी काम का नहीं है। और यहीं पे एंग्लो सिख वार का एक पूरा का पूरा कहानी चलने लगता है। और एंग्लो सिख वार जो अंतिम राजा थे दिलीप सिंह, उसके समय में हुआ। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, 1845 से 1846 लाहौर की संधि के साथ पहला एंग्लो सिख वार समाप्त हुआ और दूसरा एंग्लो सिख वार डलहौजी के समय में Punjab पर कब्जा कर लिया। इस समय हुआ यह था कि Punjab पर कब्जा करने के बाद दिलीप सिंह को भेज दिया गया कहाँ, इंग्लैंड पढ़ने के लिए। इन्हीं के नाम पे दिलीप ट्रॉफी है, महाराजा रंजीत सिंह के नाम पे रंजीत ट्रॉफी है हमारे देश में, समझ रहे हैं ना। तो ये दिलीप सिंह रंजीत सिंह का पूरा का पूरा कहानी चल रहा है। चलिए ठीक है, तो ये सिखों के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया कि किस तरीके से सिखों पे कब्जा किया और सिखों के दस गुरु के बारे में हमने बात कर लिया उनके बारे में। चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने इतना सारा बात किया अंग्रेजों के एक्सपेंशन के बारे में। अब हम लोग कुछ गवर्नर जनरल अगले वीडियो में पढ़ लेंगे। आज के वीडियो को, आज के लेक्चर को यहीं पे रोकते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग गवर्नर जनरल और उसके बारे में कुछ पॉइंट के बारे में बात कर लेंगे उससे आगे। तो thank you, thank you very much.